फ्लोट हो किए गए हैं। और दूसरी बेनिफिट इसका ये है कि इसमें टिकट की प्राइस बहुत कम है। नॉर्मली ये पाँच हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार में टिकट्स बिकती हैं, जो इस बार एक हज़ार में कैप किया गया है। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे आईबीसीज के लिए इस इवेंट को पिच करने के लिए। पुराने डिजिटल बाउंस बैक इवेंट्स जो यूट्यूब में अवेलेबल है उससे लोगों को ऑलरेडी पता है कि ये कितना एक्साइटिंग इवेंट्स होता है और इस इवेंट को पिच करने का एक बहुत अच्छा मौका है हमारे आईबीसीज के पास। तो आज का जो सेशन है, हम आज के सेशन में इसी इवेंट पे फोकस करेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हम digital marketing, स्पेशली फेसबुक जो मीडियम है, वहाँ पे ऐड चला के हम कैसे अपने इवेंट को प्रमोट कर सकते हैं, हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपना जो ये इवेंट है इसको पिच कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा मीडियम है एक digital marketing, और ख़ासकर पिछले आठ नौ महीनों में आप लोगों ने देखा होगा जब से ये कोरोना का लॉकडाउन शुरू हुआ है तब से जो कंपनी जिन्होंने Digital Marketing में फोकस किया और जो ऑनलाइन जिन्होंने ये ट्रांजिशन जल्दी किया है उनको काफ़ी इसमें बेनिफिट मिले हैं, काफ़ी एडवांटेज मिले हैं। हमारे सामने बड़ा बिजनेस ही एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है जिन जिन्होंने अपनी आईबीसीज की संख्या को दोगुनी तिगुनी कर दी है इस लॉकडाउन के टाइम पे। आप देखें अगर विवेक बिंद्रा सर के वीडियोस वो और ज़्यादा आए हैं पिछले छः महीने सात महीने में, क्योंकि उन्होंने लॉकडाउन में ये चीज़ को आइडेंटिफाई किया है कि लॉकडाउन का मतलब है ज़्यादातर लोग घर पे रहेंगे, घर पे रहेंगे तो ऑनलाइन रहेंगे, ऑनलाइन रहेंगे तो ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करेंगे। तो दो चीज़ें होती है, जब कोई कैलामिटी आती है तो उसमें जो स्मार्ट लोग हैं वो अपॉर्चुनिटी ढूंढ लेते हैं और दूसरे लोग जो थोड़े स्मार्ट कम है वो उन कैलामिटी में दुखी होने का एक कारण ढूंढ लेते हैं। तो ये it's all about perspective, it's all about looking at the brighter side during difficult times. तो यही हमारे विवेक बिंद्रा सर ने एग्जाम्पल के साथ आप सबको दिखाया है और हम भी यही कोशिश करेंगे कि अपने इवेंट को हम जितना हो सके डिजिटली अभी प्रमोट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो अभी हम आगे बढ़ते हैं। मैं भी अपना स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और स्क्रीन शेयर करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से हम एक ऐड प्रमोट कर सकते हैं फेसबुक में, कैसे क्रिएट कर सकते हैं एक ऐड एड्स मैनेजर में जाके, और वहाँ पे हम कैसे अपना बाउंस बैक इवेंट प्रमोट कर सकते हैं। आपके साथ मैं स्क्रीन शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोगों को स्क्रीन दिखने लग जाए तो प्लीज़ एक बार मुझे मैसेज करके ये ज़रूर बता दीजिए कि आपको मेरा स्क्रीन दिख रहा है। विजिबल लिख सकता है कोई अगर?
ओके, एक्सीलेंट। ठीक है, तो सबसे पहले हमको क्या करना है, Facebook dot com slash ads slash manage, ये यू आर एल आप याद रखिए, याद कर लीजिए। इस यू आर एल पे हमको जाना है और जब भी हम एड रन करते हैं इसी यू आर एल को हम यूज़ करते हैं, Facebook dot com slash ads slash manage. हम यहाँ जाएंगे, एंटर करेंगे। जब हम एंटर करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज खुलेगा। ये हमारा Google sorry Facebook ads manager का पेज है। इसमें जाके जो आपका एड अकाउंट है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं, पर यहाँ पे हमें एड अकाउंट, हम मेरा ad account for some reason disabled है, तो मैं यहाँ से जाऊँगा डायरेक्ट। आप ऊपर तीन लाइन देख सकते हैं, उन तीनों लाइंस में अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको सबसे पहला ऑप्शन जो है वो एड्स मैनेजर का दिखेगा। आप एड्स मैनेजर पे क्लिक करेंगे। आप एड्स मैनेजर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन आएगा। क्रिएट में जाके आपके सामने कैंपेन ऑब्जेक्टिव पूछेगा फेसबुक। आपके सामने इतने सारे ऑब्जेक्टिव है। हम दो तरह के ऐड रन कर सकते हैं अपने इवेंट को प्रमोट करने के लिए। एक तो है हमारा लीड जनरेशन ऐड, जिसमें फेसबुक का ही एक फॉर्म खुल जाता है और उस फॉर्म में इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली आ जाती है कस्टमर की, और उन्होंने सबमिट अगर उस फॉर्म को किया तो हमारे पास लीड आ जाती है। दूसरा है ट्रैफिक ऐड, जहाँ पे हम एक एक्सटर्नल यूआरएल में अपनी ट्रैफिक ले जाते हैं और वहाँ आके कस्टमर अपनी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो हम अभी ट्रैफिक ऐड के बारे में आ, सीखेंगे, और अगर आप लोगों को लीड जनरेशन के बारे में सीखना है तो मैं आप लोगों को वो भी सिखाने की कोशिश करूँगा। तो ये स्टेप बाय स्टेप जाते हैं, पहले ट्रैफिक ऐड में देखते हैं, उसके बाद लीड जनरेशन ऐड देखेंगे। तो ट्रैफिक ऐड के लिए हम ट्रैफिक सिलेक्ट करेंगे, जो यहाँ पर हमारा ट्रैफिक का ऑप्शन है वो सिलेक्ट करके हम कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, जब हम कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने कैंपेन नेम का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे हम कैंपेन नेम अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये हमारे इंफॉर्मेशन के लिए होती है, सिर्फ हमारे के लिए नॉलेज के लिए कि हमारा कैंपेन किस चीज़ के ऊपर था, ताकि हमें याद रहे। तो हम इसमें लिख सकते हैं digital bounce back event in December 2020। ठीक है, हम ताकि हमें याद रहे हमने कौन सा चलाया था। और हम इसमें ब्रैकेट में ये भी लिख देते हैं ट्रैफिक ऐड, ताकि पता चले किस टाइप का ऐड चलाया था हमने। नेक्स्ट, फिर हम नेक्स्ट क्लिक करेंगे। एड सेट का नाम है, इसमें हम एक नाम डाल देंगे।
उसके बाद हम इसके नीचे आएंगे। यहाँ पे वो हमसे पूछ रहा है Facebook, choose where you want to drive traffic, मतलब हम कहाँ पे अपने ट्रैफिक को लेके जा रहे हैं। ट्रैफिक से मतलब है जो लोग विजिट करते हैं उनको हम कहाँ पे लेके जा रहे हैं, उन उस, उस विजिट को कहाँ पे राउट कर रहे हैं। तो हम इसमें वेब, वेबसाइट चूज़ करेंगे क्योंकि हमारा जो वेबसाइट है इस इवेंट के लिए आप सभी को एक यूआरएल मिला होगा जिसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपका इंफॉर्मेशन इनपुट रहता है। आप उसी यूआरएल को एज ए वेबसाइट कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद वेबसाइट सिलेक्ट बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। आप नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो वो आपसे पूछेगा कि आपका बजट क्या है, आपका डेली बजट क्या है एड रन करने का। तो हम बाय डिफ़ॉल्ट एक बजट एट हंड्रेड रुपीज़ का दिया हुआ है, तो हम अपना बजट सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैंने फॉर एग्जांपल पाँच सौ रुपये ले लिया। और आप देखिएगा एक चीज़ कि जितना बजट आप लेंगे, अगर मैंने इसको मैंने इसको एक हज़ार किया तो आप देख सकते हैं कि मेरे राइट साइड में आ, जो रीच है और मेरी लिंक क्लिक्स है वो भी चेंज होती है। आप देख सकते हैं। अब इसको मैं अगर मैं 500 करूंगा, आप ध्यान दीजिएगा ये फिर से कम हो जाएगा। तो जितना आप बजट लेंगे उस हिसाब से लिंक क्लिक्स आपको मिलती है। तो आपने पाँच सौ रुपया लिया, आप इसमें स्टार्ट डेट और एंड डेट सिलेक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट डेट इसमें दिसंबर नौ बाय डिफ़ॉल्ट है आज का डेट, और आठ पंद्रह का टाइम है क्योंकि इस टाइम पे हम ऐड चला रहे हैं, तो हम इसका टाइम चेंज करके नौ बजे का भी कर सकते हैं। चलिए नाइन पी एम कर देते हैं। और एंड डेट में आप जब भी एंड करना चाहें, आप दो दिन तीन दिन बाद या कैंपेन का ड्यूरेशन आप पूरे जब तक इवेंट नहीं होता तब तक भी रख सकते हैं। तो हम तीन दिन का ले लेते हैं, नौ से बारह ले लेते हैं और इसको भी हम नाइन पी एम एंड कर देंगे। तो ये आपने कैंपेन डेली बजट, और अच्छा एक चीज़ और है, यहाँ पे डेली बजट बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। आप चाहे तो या तो डेली बजट ले सकते हैं या लाइफ टाइम बजट ले सकते हैं। अगर आप लाइफ टाइम बजट लेंगे तो पूरे कैंपेन के ड्यूरेशन में अगर आप पाँच दिन कैंपेन चला रहे हैं तो पाँच दिन का आप एक लमसम बजट ले सकते हैं, जैसे पाँच हज़ार रुपये, छः हज़ार, जो भी आपका बजट है वो आप लेंगे तो पाँच दिन के बाद वो बजट ऑटोमेटिकली कट जाएगा। तो लाइफ टाइम बजट का एक बेनिफिट और रहता है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा कि आपने लाइफ टाइम बजट अगर आप सिलेक्ट करते हैं और आप फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे फोर थाउजेंड का बजट ले लिया, तो आपके पास एक ऑप्शन और आ जाता है जो कि डेली बजट में नहीं आता। जैसे यहाँ एड स्केड्यूलिंग का एक ऑप्शन आता है, आप इस पर एडिट करेंगे और इस बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे तो आपके पास एक बॉक्स नीचे खुलता है। इसमें वो आपको पूछेगा कि आप अपना ऐड कब से कब तक स्केड्यूल करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल आपको अगर लगता है सुबह नौ से रात के नौ बजे तक मेरा ऐड चलना चाहिए और बाकी के टाइम पे नहीं चलना चाहिए क्योंकि बाकी के टाइम पे लोग सो रहे होते हैं या बिजी होते हैं। आ, थोड़ा सा बैकग्राउंड साउंड आ रहा है, आप कोई अगर म्यूट कर दे तो अच्छा रहेगा।
हाँ, मैं कह रहा था अगर आपको सुबह नौ से रात के नौ बजे तक ये ऐड चलाना है और उसके अलावा आपको नहीं चलाना है, ताकि आप बाकी के टाइम पे जब लोग सो रहे होते हैं आप अपना ऐड नहीं वेस्ट करना चाहते, तो आप क्या करेंगे, एवरी डे पे आएंगे, आप नाइन ए एम से सिलेक्ट करेंगे और आप आगे ऐसे बढ़ते रहेंगे और ठीक आप नाइन पी एम पे रुक जाएंगे। हम नाइन पी एम पर रुक गए। अब ये आपका ऐड सिर्फ नाइन ए एम से नाइन पी एम ही चलेगा। ये आपको बेनिफिट जो है लाइफ टाइम बजट पे मिलता है। अगर आप लाइफ टाइम बजट नहीं सिलेक्ट करते हैं, डेली बजट सिलेक्ट करते हैं, तो ये ऑप्शन जो है ये हट जाता है एड स्केड्यूलिंग का। अगर आप देखेंगे एड स्केड्यूलिंग अभी डिसेबल हो गया है नीचे। तो ये अब आपके ऊपर है, आप कौन सा लेना चाहते हैं, डेली लेना चाहते हैं या लाइफ टाइम लेना चाहते हैं। उसके बाद आप नीचे आएंगे। जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको पूछा जाएगा कि लोकेशन क्या है आपका जहाँ पे आप ऐड चलाना चाहते हैं। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट इंडिया दिया हुआ है, आप चाहें तो इंडिया की जगह स्पेसिफिक स्टेट या सिटी भी टारगेट कर सकते हैं, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु, आपने जहाँ पे भी टारगेट करना है आप उस स्टेट का या सिटी का नाम भी डाल सकते हैं, भोपाल, इंदौर वगैरह वगैरह। आप सिटी डाल के आप अपना एज ग्रुप सिलेक्ट कर लीजिए जो आपका टारगेट एज ग्रुप है उस पर। फॉर एग्जांपल अभी मैंने 25 साल का एज ग्रुप लिया है और मैं चाहता हूँ कि 25 साल से 50 साल के लोग ही सिर्फ देखें, उसके ऊपर के ना देखें, तो मैं ये कर सकता हूँ। जेंडर में ये ऑल जेंडर सिलेक्ट किया हुआ है और डिटेल टारगेटिंग में आप यहाँ पे वो डेमोग्राफी सिलेक्ट कर सकते हैं या वो बिहेवियर सिलेक्ट कर सकते हैं या वो इंटरेस्ट सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपको लगता है आपके टारगेट मार्केट में आ, होना चाहिए, जो आपके एड को देख के पॉजिटिवली रिएक्ट करे। तो अगर आप कुछ क्वालिटीज़ चाहते हैं अपने टारगेट मार्केट में, आप वैसे कीवर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि मेरा जो टारगेट मार्केट है वो स्मॉल बिजनेस में इंटरेस्टेड हो, तो मैंने स्मॉल बिजनेस सिलेक्ट किया और यहाँ से उसको एक्सेप्ट कर लिया। फिर मैं चाहता हूँ कि वो बिजनेस ओनर होने चाहिए, उनके अपने बिजनेस होने चाहिए, तो मैंने बिजनेस ओनर सिलेक्ट कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि उनको एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्टेड होना चाहिए, इंटरेस्ट होना चाहिए, तो मैं एंटरप्रेन्योरशिप सिलेक्ट करता हूँ और ऐसे ऐसे करके चार पांच अपना मैं इंटरेस्ट डाल सकता हूँ, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब आप देखेंगे राइट साइड में थोड़ी सी आपकी रीच कम हो गई है, सबसे ऊपर जो है वो पोटेंशियल रीच है, चार करोड़ दस लाख आपकी रीच है पोटेंशियल, मतलब इतने लोग हैं जो आपका इस <clears throat> क्राइटेरिया को मैच करते हैं, मीट करते हैं। उसके आप नीचे देखेंगे तो रीच जो आपका बजट है पाँच सौ रुपये का उस या चार सौ रुपये का, उस बजट में आप ग्यारह हज़ार से इकतीस हज़ार लोगों तक रीच कर सकते हैं, जिसमें से आपको कंफर्म्ड 194 से 560 लिंक क्लिक्स मिलेगी जो आपके यूआरएल को क्लिक करके आपके पेज पे आएंगे। वहां पे आके इंफॉर्मेशन देते हैं कि नहीं, it's completely their prerogative, it's completely up to them, लेकिन आप उनको अपने पेज पे ज़रूर ले आएंगे। इतने लोग आपका लिंक क्लिक करके पेज पे आ जाएंगे और अगर 500 लोग आपके पेज पे आते हैं तो I am sure काफ़ी लोग इन्फॉर्मेशन भी देंगे या कन्वर्ट भी होंगे। ठीक है, उसके बाद हम नीचे आएंगे, यहाँ पे ऑटोमेटिक प्लेसमेंट का ऑप्शन है या मैनुअल प्लेसमेंट का ऑप्शन है। <coughs> अगर आप ऑटोमेटिक प्लेसमेंट करते हैं, इसका मतलब ये है कि आपका एड बाय डिफ़ॉल्ट फेसबुक में, Instagram पे, मोबाइल पे, कंप्यूटर पे, हर जगह सबको दिखेगा। अगर आप मैनुअल करते हैं तो आप अपना व्यू जो है वो चूज़ कर सकते हैं कि आप कहाँ चाहते हैं आपकी व्यूज़। आप डिवाइस चूज़ कर सकते हैं कि आपको डेस्कटॉप पे नहीं दिखाना, सिर्फ मोबाइल पे दिखाना, तो आप डेस्कटॉप हटा के मोबाइल पे छोड़ सकते हैं। आपको Instagram पे नहीं दिखाना, आप Instagram हटा सकते हैं, या Instagram और फेसबुक पे दिखाना है लेकिन हर जगह नहीं दिखाना है तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप चाहते हैं कि आर्टिकल्स में ना दिखे, ऐप्स और साइट्स में ना दिखे, तो आप उसको अनसिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उससे आप थोड़ा सा बेहतर ऑप्टिमाइज कर पाएंगे अपने ऐड को। तो अगर आप लोग नए हैं, आप लोगों को अभी नहीं पता, तो शुरू में ऑटोमेटिक प्लेसमेंट का ही ऑप्शन रहे तो बेटर है। तो और जैसे जैसे थोड़ा आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, एक्सपीरियंस्ड होगा, तो आप मैनुअल प्लेसमेंट पे भी आ सकते हैं। <clears throat> ठीक है, अब हम इस पे करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करके हम यहाँ पे एक ऐड का नाम दे देंगे और हम अपना फेसबुक का पेज सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो भी आपने पेज बनाया है वो पेज यहाँ पर आ जाएगा। आपके अगर कई पेज हैं तो आप उसमें से अपना एक पेज सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे आप अपना Instagram अकाउंट को भी सिलेक्ट कर लेंगे अगर आपने Instagram अकाउंट फेसबुक के साथ कनेक्ट किया हुआ है। अगर नहीं किया हुआ है तो आप कनेक्ट करके अपना Instagram अकाउंट कनेक्ट कर सकते हैं। आप फेसबुक पेज के साथ अपना एक Instagram अकाउंट भी बना सकते हैं, उसको बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं और Instagram और फेसबुक को एक साथ जोड़ सकते हैं। तो उसके बाद आप जो भी ऐड फेसबुक पे दिखाएंगे वो आप Instagram पे भी साथ में चला सकते हैं। इससे आपकी रीच जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो फेसबुक में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, सिर्फ Instagram में इंटरेस्टेड होते हैं, उनको भी आपकी ऐड दिख जाएगी अगर वो आपका टारगेट मार्केट का क्राइटेरिया मैच कर रहे हैं तो। ठीक है, इस पर फिर नीचे आएंगे तो हमसे वो पूछेंगे सिंगल इमेज आप यूज़ कर रहे हैं या वीडियो। अब आपके पास जो क्रिएटिव है, वीडियो है तो वीडियो आप यूज़ करेंगे, सिंगल इमेज है तो सिंगल इमेज यूज़ करेंगे। ये आप करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऐड मीडिया का ऑप्शन आता है।
आप ऐड मीडिया पे जाएंगे और ऐड इमेज करेंगे और यहाँ ऊपर अपलोड से आप अपने कंप्यूटर से अपलोड कर सकते हैं इमेज। मेरे केस में मेरे पास ऑलरेडी कुछ इमेजेस हैं जो सेव्ड किए हुए हैं मैंने अपलोड करके, तो उसमें से मैं एक ले लेता हूँ। जब इस पेज पे आएंगे आप डन करेंगे, ये इमेज ऑलरेडी आपका आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं इस इमेज की प्रीव्यू आ गई है जो मैंने लिया है, और प्रीव्यू के अंदर ये यहाँ पे दिखा रहा है कि फीड में ये इमेज कैसा दिखेगा और स्टोरी में कैसा दिखेगा, आपको अलग-अलग प्रीव्यू दिख रही है। अब हम थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमको वो बोलता है कि आप टेक्स्ट क्या डालना चाहते हैं। तो क्योंकि आप digital bounce back event promote कर रहे हैं तो आप यहाँ पे उससे रिलेटेड टेक्स्ट डाल सकते हैं। दो चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये टेक्स्ट वो है जो लोग पढ़ेंगे और उसके बाद डिसाइड करेंगे कि आपके ऐड को वो क्लिक करे कि नहीं करे, तो या आपके लिंक को क्लिक करे कि नहीं। तो दो चीज़ होना चाहिए, एक तो आपका टेक्स्ट क्लियर होना चाहिए, आप क्या बोल रहे हैं जिसमें लोगों को पता चले, और दूसरा थोड़ा सा आपको हाइप क्रिएट करना होगा कि ये इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और एक हाइप क्रिएट करना होगा। डॉक्टर विवेक बिंद्रा का नाम वैसे ही एक ब्रांड है, तो आप उनका नाम यूज़ करेंगे तो थोड़ा आपको इजी पड़ जाएगा लोगों को कन्विंस करने में, क्योंकि उनका नाम लोगों ने ऑलरेडी सुन रखा है। और एक चीज़ और आप ध्यान रखिए कि अगर आप टिकट सेल सेल कर रहे हैं तो अगर आप अर्जेंसी क्रिएट करेंगे या आप स्कैरसिटी क्रिएट करेंगे कि जल्दी बुक करिए, टिकट्स फिनिश हो रहे हैं, seats are filling up fast, इस तरह का स्कैरसिटी आप क्रिएट करेंगे तो उसमें चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके लिए एक सैंपल कुछ लिखूंगा। जैसे हम यहाँ पे बाउंस बैक का कर रहे हैं तो हम लिख सकते हैं, ठीक है, digital bounce back event happening for the first time online, seats are being filled fast. और एक आप कोशिश करिएगा कि लैंग्वेज आपकी सिंपल हो, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड या हाई फाई वर्ड्स ना हो, इससे लोगों को समझने में मुश्किल होती है। हेडलाइन में हम डाल देंगे ठीक है, best chance to learn from doctor Vivek Bindra, book now, काफ़ी है। अब हम अग, अब अगर आप देखें तो हमने जो हेडलाइन और प्राइमरी टेक्स्ट डाला था <coughs> वो हमारे प्रीव्यू में भी शो हो रहा है। ठीक है, और यहाँ पे नीचे सीटीए जो आ रहा है वो अभी लर्न नाउ आ रहा है, तो हम सीटीए को चेंज करेंगे। सीटीए का मतलब होता है कॉल टू एक्शन, तो कॉल टू एक्शन में हम लर्न नाउ नहीं दिखाएंगे, हम यहाँ पे हम दिखाएंगे बुक now. क्लियर सीटीए होना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि वो क्लिक करेंगे तो उनको बुक करना होगा या बुक करने के लिए क्लिक करें। अब यहाँ पे वेबसाइट यूआरएल है, वेबसाइट यूआरएल में आप लोगों को जो लिंक दी गई है बाउंस बैक इवेंट की, आप वो डाल देंगे ताकि ये सेल जो है अगर हो तो आपके क्रेडिट पे आए, आपके नाम से वो काउंट हो, तो इसलिए करेक्ट यूआरएल डालना बहुत ज़रूरी है। जब आप ये इन्फॉर्मेशन डाल देंगे उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आप पब्लिश करेंगे और आपका ऐड लाइव हो जाएगा, आपका ऐड चालू हो जाएगा। कुछ देर के लिए वो ऐड रिव्यू में जाता है फेसबुक की एड्स टीम के पास, उसके बाद वो रिव्यू करते हैं और आपका ऐड जो है वो चालू हो जाता है। तो ये है ट्रैफिक ऐड। हमारे पास अभी लीड ऐड भी है, और अगर किसी को ये सीखना है एड्स मैनेजर को कैसे सेटअप करना है, नया एड अकाउंट कैसे बनाते हैं या नया पेज कैसे बनाते हैं फेसबुक पे, तो दे कैन आस्क मी। तो अब मुझे ज़रा चैट पे बताइए कि कितने लोगों को ये क्लियर हुआ है, कितने लोग समझ पाए हैं। प्लीज़ थोड़ा सा मुझे यस नो कुछ लिखिए, ये क्लियर था आप लोगों के लिए? Excellent excellent excellent. Praveen ji, link आपको वेबसाइट यूआरएल जहाँ पे मांग रहा है वहां पर देनी है, जहाँ पे वेबसाइट यूआरएल है। एक्सीलेंट, वेरी गुड, बड़ी खुशी हुई मुझे। um, कई लोगों को क्वेश्चन भी होगा। uh, मैं uh, आप लोगों को लीड ऐड भी सिखा दूं उसके बाद क्वेश्चन लूं तो बेहतर रहेगा, या अभी आप लोगों के कुछ क्वेश्चन लूं क्या बेहतर रहेगा? मतलब अभी मेरे को लीड ऐड भी मैं दिखाना चाहता हूं। ओके ठीक है, ठीक है, मैं बाद में लेता हूँ। हाँ, रिकॉर्डिंग हो रही है सेशन, आप लोगों को रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा। आ, सर अगर आपको Instagram पे ही चलाना है सिर्फ, तो आप आ, जब मैनुअल प्लेसमेंट करेंगे उसमें से आप फेसबुक को सिलेक्ट मत करिए, सिर्फ Instagram को सिलेक्ट करिए, फिर Instagram पे ही चलेगा सिर्फ। ठीक है, बाकी मैं क्वेश्चंस आपके लूंगा। आ, तो मैं जल्दी से आप लोगों को ये भी सिखा देता हूँ कि फेसबुक पे आ, पेज कैसे बनाते हैं एकदम बेसिक से, और ये भी सिखा देते हैं कि एड्स अकाउंट कैसे सेटअप करते हैं, ताकि बेसिक चीज़ आप लोगों की क्लियर हो जाए। ठीक है, मैं फिर से अपना स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ।
आप लोगों को I hope कि मेरी स्क्रीन दिख रही होगी अभी। ठीक है, आप लोगों को अगर पेज बनाना है सबसे पहले आप जाएंगे facebook.com पे। अच्छा, एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आम, हर हर सेशन पे हम अटेंडेंस मार्क करते हैं। ये एक आ, हमारा प्रोटोकॉल है जो हम फॉलो करते हैं और ये सबके लिए मैंडेटरी है अटेंडेंस अपना फिल करना, ताकि हम लोगों को पता चले कितने लोग अटेंड कर रहे हैं सेशन। तो एक रिक्वेस्ट है, मैं एक लिंक आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, आप प्लीज़ अटेंडेंस को फिल कर दीजिए। मैंने अभी लिंक शेयर किया है, आप सभी के लिए मैंडेटरी है, बस 10-15 सेकंड लगेगा, आप ये अटेंडेंस फिल कर दीजिए। इससे आप लोग आए हैं इस सेशन में ये क्लियर हो जाएगा। और नाम है, फ़ोन नंबर है, आपका सिटी है और सीपी का नेम है। सीपी नेम अगर आपको नहीं पता तो आप अपना स्टेट का नाम डाल सकते हैं और नाम पता है तो नाम डाल सकते हैं, बट प्लीज़ आप ये पंद्रह बीस सेकंड में फिल कर दीजिए सभी लोग, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। जितने भी लोगों को ये लिंक मिला है प्लीज़ फिल कर दीजिए और एक बार फिल करके आप लिख दीजिएगा कि डन हो गया, तो मुझे पता चल जाएगा कितने लोगों ने फिल किया है। और वैसे मैं देख पा रहा हूँ, मेरी शीट में आ रहा है वो कितने लोग फिल कर रहे हैं, वो इन्फॉर्मेशन भी आ रहा है। Thank you Srinivas ji, thank you जिसने भी, Naeem ji thank you, thank you Avinash ji, Kanhaiya ji thank you, Krishna ji thank you. मैं देख रहा हूँ काफ़ी लोग भर रहे हैं और काफ़ियों के अभी बाकी हैं। Jabeen ji thank you, Shailesh ji thank you, Nilesh ji thank you, Komal ji thank you, Fatima ji thank you, Yogita ji, Ashraf ji, Mayur ji thank you आप सभी को, thank you Nagraj ji, Kaushal ji thank you, Ramdas ji thank you, <clears throat> Sushant ji thank you. काफ़ी जल्दी जल्दी भर रहे हैं आप लोग, that's great, thank you. सभी लोग भर देंगे तो आ, हम आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ आज काफ़ी लोग जुड़े हैं और आप लोग काफ़ी मोटिवेटेड लग रहे हैं मुझे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। सर मैं दोबारा लिंक शेयर करता हूँ जिसको लिंक नहीं मिला। निशांत जी मैंने दोबारा लिंक शेयर किया है, आप देख सकते हैं चैट पे।
जिन्होंने भी अटेंडेंस फाइल फिल किया है उस उनको सभी को thank you, और जिन्होंने नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है मेरी, हम्बल रिक्वेस्ट, <coughs> प्लीज़ आप फिल कर दीजिए उनको, ठीक है। तो आप फिल कर देंगे तभी मैं दिखाना शुरू करूंगा, अदरवाइज कंसंट्रेशन ब्रेक हो जाएगा आपका, आप दो चीज़ों में ध्यान नहीं रख पाएंगे, इसलिए आप फिल कर दीजिए इसको। और मैं ये बिगिनिंग में इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बा-, बाद में लोग जाने चले जाते हैं या जाने लगते हैं तो वो अटेंडेंस फिर कंप्लीट नहीं हो पाता। Thank you, thank you so much, great great. ठीक है, जो फिल कर रहे हैं वो करते रहिए। मैं दोबारा से अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ। हाँ जी, जिसने भी स्टार्टिंग मिस किया है मैं दोबारा दिखाता हूँ उनको। सबसे पहले हमें फेसबुक डॉट कॉम पे जाना है पेज क्रिएट करने के लिए नया। <clears throat> हम फेसबुक डॉट कॉम पे जाएंगे तो हमारा होम पेज खुलेगा। ये हमारा होम पेज है और होम पेज के अंदर हमारा जो नाम है, नाम के बिल्कुल राइट में, नाइन के जस्ट, नाम के जस्ट राइट में एक प्लस का साइन आता है। हम प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक पेज का ऑप्शन आता है ड्रॉप डाउन पे। हम पेज पे क्लिक करेंगे। हम पेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेज का नाम पूछा जाएगा। हम अपना एक पेज का नाम रखेंगे, तो हम यहाँ पे एक सैम्पल पेज बनाते हैं, डिजिटल बाउंस बैक। कैटेगरी इसमें क्या डालें, ट्रेनिंग डालते हैं, देखते हैं ट्रेनिंग का ऑप्शन आता है क्या। ट्रेनिंग का ऑप्शन नहीं आता है। हम इसमें डालते हैं एजुकेशन, एजुकेशन आ गया। ठीक है, एक हम डिस्क्रिप्शन डाल देंगे सिंपल सा, आप चाहे तो इसको थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं वर्ड लिमिट के अंदर, और वो जाके हम करने के बाद हम क्रिएट पेज करेंगे।
हम क्रिएट पेज करेंगे, उसके बाद ये पेज क्रिएट हो जाता है। फिर हमें प्रोफाइल पिक्चर और कवर इमेज डालना होता है, तो हम एक प्रोफाइल पिक्चर लेंगे। मैंने डेस्कटॉप पे ऑलरेडी एक पिक्चर सेव किया हुआ है। ऑब्वियसली ये रिलेटेड नहीं है हमारे पेज के नाम से, पर ये मैंने आपको सिर्फ एज अ सैम्पल दिखाने के लिए किया है। और हम कवर इमेज लेंगे, ये भी मैंने लिया है। कवर इमेज की एक पर्टिकुलर साइज़ होती है, वो आप चेक करके उसी साइज़ की इमेज आप ले लेंगे तो अच्छा रहेगा। और हम सेव करेंगे। अब हम जब ये सेव करेंगे हमारा पेज जो है वो बन के क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, अब वो हमसे थोड़ा सा इम्पोर्टेंट नेक्स्ट स्टेप बता रहा है कि इमेज कंप्लीट करना चाहिए, वेलकम पोस्ट करना चाहिए, इनवाइट फ्रेंड्स टू लाइक, ये वो थोड़ा सा वो ऑप्शन दिखाता है। हम इसको क्लोज कर देंगे। किसी कारण से वो इमेज दिख नहीं रहा है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ऐड अ बटन पूछा जा रहा है, तो ऐड अ बटन को अगर हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं। एक तो कि हम चाहते हैं कि लोग डायरेक्टली आ जाए और हमारे पेज को फॉलो कर सके, और दूसरा ऑप्शन है कि हमें वो डायरेक्ट मैसेज भेज सके। तो हम फॉलो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक फॉलो का बटन ऐड हो जाएगा। कोई भी आ जाए इस बटन को क्लिक करके हमारा पेज फॉलो कर सकता है। तो इतना सिंपल है, बस ऐसे ही हम पेज क्रिएट करते हैं। It's a very simple process. अब मैं आपको दिखाता हूँ ऐड अकाउंट कैसा बनाते हैं। जब आपने पेज बना लिया तो उसके बाद आप ऐड अकाउंट बनाएंगे। इसके लिए आप जा, एक्सक्यूज मी, इसके लिए आप जाएंगे Facebook dot com slash ads slash manage पे, दोबारा एंटर करेंगे और जब आपका ये पेज खुलेगा, अभी मेरे पास दो ऐड अकाउंट है इसलिए यहाँ पे ये ऐड अकाउंट दिख रहा है, लेकिन आपके पास जब ऐड अकाउंट नहीं होगा तो यहाँ पे कुछ नहीं दिखता। आप सिंपल इन तीनों ऊपर जो तीन लाइन है फेसबुक एड्स के साथ <clears throat> आप उस पर क्लिक करेंगे और बिजनेस सेटिंग्स में जाएंगे। सेकंड ऑप्शन में बिजनेस सेटिंग्स के अंदर आपको पेजेस दिखेंगे, ठीक अकाउंट्स के नीचे, और पेजेस के नीचे दिखेगा ऐड अकाउंट्स। आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे और नीचे यहाँ साइड में आपको ऑप्शन दिखेगा ऐड। आप ऐड पे क्लिक करेंगे और क्रिएट अ न्यू ऐड पे क्लिक करेंगे इस ऑप्शन पे। जब आप क्रिएट अ न्यू ऐड करेंगे तो वो आपसे पूछेगा आपके ऐड अकाउंट का क्या नाम होना चाहिए। आप अपना खुद का नाम भी रख सकते हैं।
टाइम जोन आप इंडिया का डाल सकते हैं और करेंसी में आप इंडियन करेंसी हमारा आईएनआर सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे, जो अगला पॉपअप आएगा उस पर आप जो भी वो इन्फॉर्मेशन मांगता है, कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, वो डाल के आप अपना एड अकाउंट सेटअप कर सकते हैं। It's a very very simple process. ठीक है जी, ये है प्रोसेस एड अकाउंट क्रिएट करने का और पेज क्रिएट करने का। कितने लोगों को क्लियर हो गया ये? जिसने भी अटेंडेंस फिल किया है थैंक यू। जिसको भी क्लियर हो गया एक बार मैसेज करके आ, बोल सकता है मुझे। ये बहुत सिंपल था। Great great great, excellent excellent. ठीक है, अब हमारा जो लास्ट वाला जो कैंपेन है जो मैं आपको दिखाऊंगा वो है कि कैसे आ, कैसे हम लीड एड जनरेट करेंगे। ठीक है, आप लोगों को वैसे भी रिकॉर्डिंग मिलेगी, आप रिकॉर्डिंग दोबारा चेक कर सकते हैं। किसी को अगर क्लियर नहीं है तो वो थोड़ा सा इसको रिव्यू दोबारा कर सकता है, रिवीजन कर सकता है। ठीक है, मैं दोबारा से स्क्रीन शेयर करके आप लोगों को लीड एड के बारे में सिखाऊंगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एड है, लीड एड, जो कि डिजिटल बाउंस बैक के बाद भी आपको काम आएगा, क्योंकि लीड एड जो होता है, लीड एड से आप अपने आईबीसी वगैरह वाला जो कैंपेन आप चलाते हैं उसके लिए भी आप लीड्स गैदर कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एड है, तो इस पर आप थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट ज़्यादा कीजिएगा। सबसे पहले आप facebook.com पे जाएंगे, स्लैश एड्स स्लैश मैनेज करेंगे, आप एंटर करेंगे। आ, हमेशा आप ये यूआरएल याद रखिएगा, facebook.com/ads/manage। आपको इसी यूआरएल से जाना है कैंपेन क्रिएट करने के लिए। फिर आप इन तीनों लाइंस पे क्लिक करेंगे, एड्स मैनेजर पे जाएंगे। अगर आपका एड अकाउंट क्लियर हो गया तो आप अपना एड अकाउंट पे भी क्लिक कर सकते हैं, पर हम यहाँ पे एड्स मैनेजर पे जाएंगे। उसके बाद अभी हमने ट्रैफिक एड जनरेट किया था, अब हम लीड एड जनरेट करेंगे, तो हम क्रिएट क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लीड जनरेशन का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, फिर हम कंटिन्यू सिलेक्ट करेंगे। अब वो हमसे फिर से कैंपेन का नाम पूछेगा, तो हम डालेंगे digital bounce back lead ad campaign for example, और हम इस पे नेक्स्ट करेंगे।
हम एक कैंपेन का नाम यहाँ पे एड सेट का नाम डालेंगे। अब यहाँ पे नीचे दो इन्फॉर्मेशन आती है, एक है इंस्टेंट फॉर्म और एक है कॉल्स। तो by default instant form selected रहता है, हम इंस्टेंट फॉर्म पे ही उसको रहने देंगे, हम कॉल्स नहीं करेंगे। कॉल्स अगर करते हैं इसका मतलब ये है कि हम अपने कस्टमर को जिनकी इंफॉर्मेशन हम ले रहे हैं, हम उनको कह रहे हैं कि आप हमें कॉल कीजिए। तो नॉर्मली कोई भी इतना बड़ा कमिटमेंट नहीं करता कि खुद से कॉल करे, इसलिए इंस्टेंट फॉर्म पे आप लोग, आपको उनकी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, फिर आप खुद से कॉल कर सकते हैं। तो इंस्टेंट फॉर्म पे ही इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे, आप अपना पेज सिलेक्ट करेंगे। तो अभी हमने एक पेज बनाया था बाउंस बैक का, तो डिजिटल बाउंस बैक, हम वो पेज ले लेते हैं। तो कभी भी आप जब नया पेज क्रिएट करते हैं और उससे आप लीड ऐड चलाते हैं तो आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना होता है। तो यहाँ पे आप व्यू टर्म्स करेंगे और I agree करेंगे, तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। फिर आप नीचे आएंगे तो बाकी वो सेम ही रहेगा। बजट जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम सिखाया था, आप अपना बजट चूज़ कर सकते हैं। आप स्टार्ट डेट और एंड डेट सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हमने <clears throat> लास्ट टाइम किया था। तो इस पर ज़्यादा समय नहीं बिताएंगे। आप फिर से लोकेशन सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे बात पिछले बार सिखाया था पिछले ऐड पे, और अपना एज ग्रुप सिलेक्ट कर सकते हैं और डेमोग्राफी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हमने स्मॉल बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप और बिजनेस ओनर ये सब सिलेक्ट किया था, आप वो भी यहाँ पे सेम सेम तरीके से कर सकते हैं। तो इसमें आपको राइट में दिखने लग जाएगा कि कितनी आपकी पोटेंशियल रीच है, कितने आपके पैसे से जितना पैसा आप डाल रहे हैं उसमें कितनी आपकी रीच है और आपको कितने लीड्स मिलेंगे दिन के, ये आपको दिखने लग जाएगा, जैसे कि आप राइट साइड में देख पा रहे हैं। आप चाहे तो इस ऑडियंस को सेव भी कर सकते हैं। फिर आप क्या होगा कि नेक्स्ट टाइम आप ऐड करेंगे तो इसी ऑडियंस को आप इजीली टारगेट कर सकते हैं। आपको नया ऑडियंस, फिर से नए ऑडियंस बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर से मैनुअली नहीं करना पड़ेगा। अगेन ऑटोमेटिक एंड मैनुअल जो आपको पता ही है। हम ये करने के बाद नेक्स्ट जाएंगे। जब हम नेक्स्ट पेज पे जाएंगे तो ऐड का नाम हम फिर से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमसे फेसबुक का पेज वो सिलेक्टेड रहता है, डिजिटल बाउंस बैक। Instagram को आप आ, इस पे कनेक्ट कर सकते हैं या सिलेक्ट कर सकते हैं। वो आपसे पूछेगा सिंगल इमेज या वीडियो, आप सिंगल इमेज या वीडियो सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आके एडिट करेंगे, चेंज मीडिया करेंगे <clears throat> और अपना जो आपका मीडिया है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं एक रैंडम इमेज लेके आपको दिखा रहा हूँ कैसे ये होता है।
उसके बाद आप अपना टेक्स्ट यहाँ पे डालेंगे जैसे हमने लास्ट टाइम डाला था। आप अपना हेडलाइन डालेंगे। डिस्क्रिप्शन जो होता है वो ऑप्शनल होता है, वो आपको ज़रूरत नहीं है डालने की। डिस्प्ले लिंक में आप अपना डिजिटल दुकान वाला लिंक या बाउंस बैक वाला लिंक डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे साइन अप है, आप उसको बुक नाउ कर सकते हैं या साइन अप पे भी छोड़ सकते हैं। फिर हम नीचे आएंगे। अब आप देखिए प्रीव्यू भी दिखना शुरू हो गया है और नीचे हेडलाइन भी आपका आ रहा है और ऊपर जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो भी आ रहा है। जब आप प्रॉपर टेक्स्ट डालेंगे, यहाँ पे मैंने कुछ भी ऐसे ही रैंडम कुछ डाल दिया था, प्रॉपर टेक्स्ट डालेंगे तो वो प्रॉपर दिखेगा आपको। और बुक नाउ का सीटीए भी आ रहा है। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे इंस्टेंट फॉर्म है और उसके नीचे आप आएंगे तो क्रिएट फॉर्म का ऑप्शन है। अब हमें यहाँ पे एक फॉर्म क्रिएट करना होगा। तो फॉर्म क्रिएट करने के लिए हम इस क्रिएट फॉर्म पे क्लिक करेंगे। ठीक है, हम अपने फॉर्म का एक नाम देंगे, ये सिर्फ आपके लिए है। उसके बाद नीचे आपके पास दो ऑप्शन आएगा, मोर वॉल्यूम या हायर इंटेंट। मोर वॉल्यूम का मतलब है कि आपका ऐड जो है वो ज़्यादा लोगों को, ज़्यादा लीड्स आपके लिए आएगा और इसमें जितने लोगों ने आपका ऐड देखा उसमें लीड्स की संभावना आपकी आने की बढ़ जाएगी। हायर इंटेंट में क्या होता है, आपकी लीड्स मोर वॉल्यूम से कम आएंगे लेकिन लीड्स की क्वालिटी बेटर होगी, क्योंकि आ, इसमें क्या होता है कि फॉर्म ऑटोमेटिकली सबमिट नहीं होता। इसमें प्रीफिल तो होता है फॉर्म, लेकिन वो एक बार पूछता है कि do you want to submit this form, और जब वो हाँ कहते हैं तभी वो फॉर्म सबमिट होता है। मोर वॉल्यूम में फॉर्म ऑटोमेटिक सबमिट हो जाता है। तो हायर इंटेंट इज बेटर क्योंकि ये लीड क्वालिफाइड है, इन्होंने जानबूझ के अपनी इंफॉर्मेशन आपको दी है, इसका मतलब वो चाहते हैं कि आप उस पर करें। तो normally higher intent is a better option. फिर हम नीचे आएंगे इंट्रो में। इंट्रो में जो इमेज आपने यूज़ किया है ऐड पे वही इमेज वो ले लेता है। उसके बाद वो बोलता है कि एक ग्रीटिंग डालिए, तो ग्रीटिंग में हम लिख सकते हैं digital bounce back event by doctor Vivek Bindra. इसमें वर्ड लिमिट होता है, साठ कैरेक्टर का लिमिट होता है, तो हम थोड़ा सा इस पर कम लिखें तो अच्छा है। उसके बाद एक यहाँ पे पैराग्राफ मांग रहा है, तो इसमें आप ज़्यादा डिटेल दे सकते हैं। इस पे आप लिख सकते हैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन।
हम थोड़ा सा इसमें डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। अब आप देख सकते हैं प्रीव्यू में भी दिख रहा है वो इंफॉर्मेशन। उसके बाद हम नीचे आएंगे, हम क्वेश्चंस में आएंगे। क्वेश्चन में थोड़ा सा वो प्रीफिल क्वेश्चन दो ऑलरेडी दिया हुआ है, email address and full name आप राइट में देख सकते हैं। हम इस पे एक इन्फॉर्म एक क्वेश्चन और डाल देंगे जो कि फ़ोन नंबर का है। तो हम कॉन्टैक्ट फील्ड में जाएंगे और फ़ोन नंबर सिलेक्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं ईमेल एड्रेस, नाम और फ़ोन नंबर आ गया। ये तीनों इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी है, इससे ज़्यादा की आपको ज़रूरत नहीं है। अब हम प्राइवेसी में आएंगे। प्राइवेसी में हम अपना लिंक डाल देंगे, जो हमारे पास लिंक है बाउंस बैक का। जब आप आईबीसी के लिए करेंगे तो आप अपना डिजिटल दुकान का लिंक डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने लिंक डाल दिया। प्राइवेसी के बाद कंप्लीशन में आएंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे thanks for submitting your information. अब वो यहाँ पे लिंक मांगेगा, हम अपना लिंक डाल सकते हैं बाउंस बैक बैक का। उसके बाद हम करेंगे पब्लिश। अगर कोई इन्फॉर्मेशन रह गई है, छूट गई है, तो वो पब्लिश नहीं होता है। एक इन्फॉर्मेशन छूट गई है तो उसमें हम वो बोलेगा कि कैसे हम डेटा यूज़ करें, तो हम इसमें सिंपली लिख सकते हैं please fill the form to book your tickets now. उसके बाद हम पब्लिश करेंगे। जब हम पब्लिश करेंगे तो हमारा फॉर्म जो है हमारे ऐड कैंपेन में ऐड हो गया है, पब्लिश हो गया है। अब हमें कुछ नहीं करना, बस पब्लिश पे क्लिक करना है बॉटम राइट से और हमारा ऐड पब्लिश हो जाएगा। वो फिर से रिव्यू में चला जाएगा और हमारा ऐड रन होना शुरू हो जाएगा। ठीक है जी, इतना सिंपल था ये रन करना। अब मैं अपनी स्क्रीन शेयरिंग बंद कर रहा हूँ और मैं आप लोगों के पास वापस आ जाऊंगा। और अब आप लोग क्या कर सकते हैं कि एक एक करके अपना हैंड, सभी लोगों ने अटेंडेंस फिल कर दिया बाय the way?
ओके एक्सीलेंट, जिसने भी किया है थैंक यू। ठीक है, तो um, आप लोगों को क्लियर है लीड जनरेशन जो सिखाया है? कितने लोगों को समझ में आया है? ओके एक्सीलेंट। थोड़ा सा आप लोग बोलते हैं तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू, थैंक यू जिसको भी समझ में आया। जिसको नहीं समझ में आया उनके लिए ऑब्वियसली एक रिकॉर्डेड वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। किसी ने मुझसे पूछा है क्वालिटी लीड्स कैसे आती है, वो भी मैं बताऊंगा, पर अभी मैं क्या करता हूँ कि आप लोगों, एक सेकंड, एक सेकंड, अभी नहीं, आप लोग अपना हैंड पहले रेज करिए।
सर।
आ, मैं उसी तरह से लूँगा, अगर ऐसे सभी बोलने लगेंगे तो आ, बहुत मुश्किल हो जाएगी। Thank you Snehal ji, thank you so much. Swapnil ji ने अपना हाथ उठाया है, थैंक यू स्वप्निल जी, मैं देख पा रहा हूँ। और जिन्होंने भी हैंड रेज नहीं किया वो अपना हैंड पार्टिसिपेंट्स में जाके हैंड रेज करने का ऑप्शन आता है, अपना हैंड रेज कर सकते हैं। तो पहला सवाल मैं स्वप्निल अघव जी से लेता हूँ। स्वप्निल जी अपना सवाल आप पूछ सकते हैं।
हेलो।
हेलो स्वप्निल जी।
हाँ सर, अ, मेरा क्वेश्चन वही था कि जो अ, जिससे ज्यादा कन्वर्जन हो सकता है वैसे लीड कैसे पा सकते हैं? मतलब जो डिजिटल एजेंसी वाले लोग हैं
राइट
तो वो जो बोलते हैं कि we are providing high quality leads, तो इसमें और वो क्या अलग करते हैं? So I want to know about that.
sir, वो अलग ये, हाँ वो अलग ये करते हैं कि वो एक एजेंसी है और वो आ, बोलते हैं कि हम आपको लीड देंगे और हम उस पर भरोसा करते हैं और हम उनको बहुत सारा पैसा देते हैं।
और कैसे अपन लीड।
फेसबुक का प्लेटफॉर्म जो आपके लिए है वही उनके लिए है, वो कोई अलग प्लेटफॉर्म यूज़ नहीं करते। जो स्ट्रैटेजी मैंने आपको सिखाई है वही स्ट्रैटेजी उनकी भी होती है, कुछ अलग नहीं करते। तो हाई क्वालिटी लीड्स का गारंटी कोई नहीं दे ले सकता, वो इसलिए आप गारंटी लेते हैं क्योंकि उनको आपसे पैसा लेना होता है। मैं digital marketing बड़ा बिजनेस आप लोगों को इसीलिए सिखा रही है क्योंकि बड़ा बिजनेस चाहती है कि आप लोग इतने कॉन्फिडेंट बन जाए कि अपना लीड्स आप खुद ही आ, आप क्रिएट कर सकें, आपको किसी पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप एजेंसी के पास जा सकते हैं, आपको अगर उन पर भरोसा है, वो अगर एक अच्छी एजेंसी है वो भी आपको लीड्स दे सकते हैं, लेकिन जैसे हम लीड जनरेट करते हैं फेसबुक में, प्रोसेस सेम ही है। और अच्छी क्वालिटी लीड्स के लिए, अच्छे क्वालिटी लीड के लिए हमें अपना कैंपेन अच्छे से ऑप्टिमाइज़ करने की बहुत ज़रूरत है।
हेलो।
हमारी टारगेटिंग सही होनी चाहिए, हमारा जो लोकेशन टारगेटिंग है वो सही होना चाहिए, हमारा कीवर्ड सही होना चाहिए और लीड की क्वालिटी वैसे ही अच्छी आने लगेगी।
सर और एक क्वेश्चन था इसी रिलेटेड।
राइट।
तो वो जो लोग बोलते हैं कि डिजिटल एजेंसी वाले कि हम कोई सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, ए आर एल या एक्स वाई जेड का नाम बोलते हैं, तो ऐसा कुछ होता है क्या कुछ अलग से?
सर वो सॉफ्टवेयर क्या किस लिए वो यूज़ करते हैं और कैसे लेते हैं ये तो उनको ही पता होगा। ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनको आप भी यूज़ कर सकते हैं। आप लिंक्डइन से भी डायरेक्ट ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर उठा सकते हैं लोगों के, लेकिन कितने लोग कन्वर्ट होंगे इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। आपका आपका जो मकसद है वो सिर्फ लीड नहीं है, आपका मकसद है ऐसे लीड जिनको आप कन्वर्ट कर सकें, जिनको आप अपना प्रोडक्ट बेच सकें। तो लीड वो कहीं से भी लाके आपको दे देंगे, पर उसमें से कन्वर्ट कितना होगा ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना ज़रूरी है। तो ये सॉफ्टवेयर तो हज़ारों मिलते हैं, पर मुझे इसका ऑनेस्टली कोई आइडिया नहीं है ऐसे सॉफ्टवेयर का। ठीक है, अगर स्वप्निल जी आपका आंसर हो गया हो तो आप अपना हाथ लोअर कर सकते हैं। अब अगल, अगला मैं लेता हूँ प्रश्न भिकारी जेना जी। जेना जी अपना सवाल पूछ सकते हैं आप।
हाँ sir, hello sir.
Hello जेना जी, हाँ जी।
हाँ सर, उसमें पेमेंट भी देना पड़ेगा ना सर? पेमेंट का तो आप ऑप्शन नहीं आया आपको दिखा है।
पेमेंट का ऑप्शन नहीं दिखाया। ओके, आ, मैं शेयर करता हूँ स्क्रीन, क्विकली आपको पेमेंट दिखा देते हैं। I am sorry मेरे दिमाग से निकल गया पेमेंट का। आ, आपको स्क्रीन दिख रहा है ना सर?
हाँ सर।
ठीक है, Facebook dot com slash at slash manage में जाएंगे। उसके बाद तीन लाइंस में जाएंगे दोबारा और हम जाएंगे बिलिंग में। बिलिंग का ऑप्शन आता है, बिलिंग में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट सेटिंग्स हैं, पेमेंट सेटिंग्स में जाएंगे। पेमेंट सेटिंग्स के बाद ऐड मनी में जाएंगे। ऐड मनी के बाद यहाँ पे आपको जो जितना भी अमाउंट ऐड करना है आप उतना ऐड करके अपना credit card, debit card, net banking, UT, UPI, Paytm कुछ भी यूज़ करके आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है सर, क्लियर हो गया ये?
जी सर। सर पेमेंट यहाँ पे बैलेंस रहेगा तो ही वो चलेगा ना? कैसे होता है?
आपका बैलेंस रहेगा तभी ऐड चलेगा। क्लियर है, करेक्ट है एकदम। सर आप लोग सभी से मैं अपना ईमेल एड्रेस भी शेयर करता हूँ। आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है ऐड चलाने में कभी या कोई भी आपको समस्या है, आप मुझे ईमेल लिख सकते हैं डायरेक्टली और मैं कोशिश करूँगा आपकी क्वेरी सॉल्व करने की। ज़रूरत पड़ा तो हम गूगल मीट या जूम कॉल पे कनेक्ट भी हो सकते हैं। तो मैंने अपना ईमेल आईडी आप लोगों को दे दिया है। कोई अगर थोड़ा सा ज़्यादा सोशल मीडिया सेवी है, सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ करता है, तो वो मेरे साथ Instagram पे भी जुड़ सकता है। मैं अपना Instagram का भी आईडी आप लोगों को दे देता हूँ। ये आप लोगों के लिए है, कोई अगर जुड़ना चाहे तो जुड़ सकता है। ईमेल आईडी, Instagram आईडी दोनों मैंने दे दिया है।
ठीक है, तो अगर आपका जेना जी आपका सवाल हो गया है तो मैं प्रवीण जी के पास जाऊंगा। प्रवीण जी अपना सवाल पूछ सकते हैं।
अ, ये जो पेमेंट हो, होती है, जैसे आपने बोला एग्जांपल 500 आपने डाला, तो ये डेली भी आपने डाला ना, डेली, तो ये पर डे 500 होता है ना?
राइट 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 जी, ये डेली का होता है तो रोज आपका 500 कटेगा। करेक्ट,
तो अ, हम तो पहले हम हमने वो अ, आपने जैसे बताया ऐड मनी टू अकाउंट करना है, समझो 1500, तो तीन दिन के लिए चलेगा वो ऐड।
राइट, करेक्ट, बिल्कुल सही बोला आपने।
और और एक क्वेश्चन है कि अ, जो डिजिटल दुकान की लिंक है
राइट,
वो हमें डिजिटल अकाउंट में से ही लेनी है?
आ, जी, आपका जो डिजिटल दुकान का लिंक है आप अपने डिजिटल अकाउंट से ही लेंगे और ये आपको आपका सीपी, सीपी बेटर बता पाएंगे, लेकिन हाँ जो आपको लिंक दी गई है सबके लिए एक स्पेसिफिक लिंक होती है, <clears throat> आप वो लिंक लेके आप वही यूज़ करेंगे, क्योंकि आप किस,
तो देख जा उठ उठ यहाँ से जा।
क्योंकि अ,
किसी और का लिंक यूज़ करेंगे तो वो सेल उनके नाम पे चली जाएगी।
अगर मैंने मेरा लिंक उधर अप, ये किया पर हाँ उधर लीड ऑटोमेटिक जनरेट हो जाती है ना फिर वो लिंक से?
जी बिल्कुल, वो इन्फॉर्मेशन डालेंगे, लीड ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगी।
और कोर्स कोर्स स्पेसिफिक लिंक डाल सकते हैं क्या, कि समझो सिर्फ ईएई के लिए या सिर्फ अ, छोटे में या बड़े में या वैसा?
सर इसकी जानकारी एक्चुअली मुझे नहीं है, ये आपको सीपी बता सकते हैं आपके, ये डिजिटल से थोड़ा सा अलग है टॉपिक, तो एक बार आप उनसे कनेक्ट कर लीजिएगा।
ओके। ओके। ओके।
ओके, प्रवीण जी के बाद अगला प्रश्न किसका है? अ, कोमल अ, घटगे जी। कोमल जी अपना सवाल पूछ सकते हैं आप, अनम्यूट करके अपना सवाल पूछिए। कोमल जी आपका सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। कोमल जी आप सुन पा रहे हैं?
हाँ हाँ सर।
हाँ कोमल जी, अ, सवाल पूछ सकते हैं आप।
अ, हाँ सर, मैंने फेसबुक पे ऑलरेडी पेज क्रिएट किया था, उस पर इमेज अपलोड हो रही है लेकिन वीडियोस का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है।
आ, वीडियो का ऑप्शन अगर आप ऐड पे जाते हैं और अपना ऐड कैंपेन सिलेक्ट करते हैं और ऐड ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट करते हैं, तो जो जैसे आपको मैंने दिखाया था इमेज ऐड करने का जो ऑप्शन है उसके नीचे ऐड मीडिया का ऑप्शन आता है। जब आप ऐड मीडिया करेंगे वहाँ पे आप <clears throat> अपलोड करेंगे तो आपके पास दोनों ऑप्शन रहता है, वीडियो या इमेज, आप दोनों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आ, आपको नहीं दिख रहा तो एक बार आप फिर से मेरा वीडियो देख के आज का सेशन का आप उस
पेज पे करना है और दिखाई देता है लेकिन वहां से अपलोड नहीं हो पा रहा है।
अपलोड क्यों नहीं हो पा रहा है? आपका वीडियो क्या बहुत बड़ा है? कितने सेकंड का वीडियो है आपका?
वन मिनट का।
वन मिनट का वीडियो तो हो जाता है अपलोड, मुझे पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है। आप एक काम कीजिए, मुझे एक बार ईमेल कीजिए, मैंने अपना ईमेल आईडी दिया है ऊपर चैट से, आप मेरा ईमेल लेके ईमेल कीजिए।
हाँ।
मैं अगली बार आपसे कनेक्ट करूंगा तो आप अपना स्क्रीन मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और स्क्रीन शेयर करके फिर हम आपस में उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
Okay sir,
ठीक है, मेरा ईमेल आप लेके मुझे एक बार ईमेल लिख दीजिए, हम कोशिश करेंगे कल ही कनेक्ट करने के लिए इसके लिए।
thank you sir. ओके ठीक है सर, thank you, thank you sir.
ठीक है, okay Komal ji. आ, अगला है आ, कमलेश बाने जी। कमलेश जी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
हाँ, समटाइम्स ये जो पेमेंट का बोलते हैं क्रेडिट कार्ड ये करने के लिए क्या क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट करने को बोलते हैं और तो वो परमानेंट करने के लिए बोलते हैं, तो क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स भरना सेफ रहता है?
राइट। आ, सेफ, सेफ रहता है, लेकिन मैं पर्सनली मैं पाँच साल से ऐड चला रहा हूँ, लेकिन मैंने हमेशा ही आ, या तो डेबिट कार्ड यूज़ किया है या नेट बैंकिंग यूज़ किया है। मैं क्रेडिट कार्ड देना पसंद नहीं करता, क्योंकि क्रेडिट कार्ड में अगर मैं ऐड को रोकना कभी भूल जाता हूँ तो वो मेरे अकाउंट से पैसा कटता रहता है, तो ये मैं नहीं चाहता।
अच्छा। अच्छा।
मैं चाहता हूँ कि मैं ही पैसा निकालूं अपने डेबिट कार्ड से और जितना मैं कंफर्टेबल हूँ उतना अमाउंट मैं डालूं फेसबुक में और उतने ही अमाउंट से मैं चलाऊं। क्रेडिट कार्ड में क्योंकि आपने अपना सीवीवी नंबर और अपना ओटीपी देके आपने कंफर्म किया होता है, तो वो इन्फॉर्मेशन वो लेते रहते हैं, इसलिए मैं रेकमेंड करूंगा कि क्रेडिट कार्ड की जगह डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग यूज़ कीजिए।
नहीं, लेकिन नहीं, वो सेव कार्ड बोलते हैं, सेव कार्ड इंफॉर्मेशन तो वो कर सकते हैं डेबिट।
ये मेरा हाँ, अगर आप सेव करते हैं, आप अपना डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड कुछ भी सेव करते हैं, वो एकदम सेफ है आपका। जब तक आप ओटीपी डाल के अपना सीवीवी डाल के आप उसको कंफर्म नहीं करेंगे, कोई पैसा नहीं निकालेगा। क्योंकि फेसबुक अगर ऐसे लोगों के अकाउंट से पैसा निकालने चल लग जाएगा तो फेसबुक को भगाना पड़ेगा इंडिया से।
मुस्नाय
तो ये बिल्कुल सेफ है, आपका कार्ड का इंफॉर्मेशन मिसयूज नहीं होगा, आप इसका चिंता मत करिए बिल्कुल भी।
Okay, thank you.
All right, ठीक है। माधव जी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। Madhav,
Hello sir.
Hello Madhav ji.
Sir ये प्राइवेसी पॉलिसी में बाउंस बैक का लिंक क्यों डालना है सर? वो तो मतलब समझा नहीं मैं।
प्राइवेसी पॉलिसी क्या होता है कि जब आप फॉर्म अटैच करेंगे तो नीचे एकदम प्राइवेसी पॉलिसी आएगा और वहाँ पे लिंक होगा, तो किसी को अगर उस लिंक में जाके अपनी इंफॉर्मेशन, मान लीजिए उसने फॉर्म में नहीं देना चाहता है, वो वो इस उस लिंक पे क्लिक करके देखना चाहता है वहाँ पे क्या है, तो आप वहाँ पे नॉर्मली प्राइवेसी पॉलिसी में हम क्या करते हैं, अपने वेबसाइट का वो वाला लिंक डालते हैं जहाँ पे हमारे वेबसाइट की प्राइवेसी पॉलिसी दी हुई हो।
हाँ हाँ।
तो क्योंकि हम अपना वेबसाइट नहीं यूज़ कर रहे हैं, हमारा प्राइवेसी पॉलिसी कोई नहीं है, तो हम बाउंस बैक का दे रहे हैं ताकि वो वहाँ पे क्लिक करके आ, हमारे उसके पास एक ऑप्शन और हो जाए वहाँ पे इंफॉर्मेशन देने का।
ओके सर। ओके सर, तो सर एक बात बताइए कि जैसे बुक नाउ का ऑप्शन अपन देते हैं उसको, तो बुक नाउ पे क्लिक करके क्या खुलेगा, वेबसाइट खुलेगा या वो इंस्टेंट फॉर्म खुलेगा?
यही कारण। राइट।
अगर वो बुक नाउ पे क्लिक करेगा तो इंस्टेंट फॉर्म खुल जाएगा, अगर आपने इंस्टेंट फॉर्म दिया।
और
और अगर आपने ट्रैफिक ऐड चलाया तो उसमें वो वेबसाइट वेबसाइट खुल जाएगा।
ओके सर, तो सर ये अपने क्या कहते हैं, मान लीजिए ये बुक नाउ वाला ऐड चला रखा है तो इसमें इंस्टेंट फॉर्म डाल रखा है, तो वो अब अपने उस पे बाउंस बैक वाले लिंक पे नहीं जा सकता सर अब उस पे अगर उसको पहुंचाना है तो अपने को मान मान लीजिए
राइट। नहीं, हाँ, तो उसके लिए फिर आपको, उसके लिए आपको ट्रैफिक ऐड चलाना पड़ेगा, वो लीड ऐड में नहीं होगा। लीड ऐड में लीड फॉर्म ही खुलता है,
तो वो अच्छा अच्छा, तो फॉर्म नहीं चलाना है जब अगर उसको वेबसाइट पे भेजना है तो।
पंखा बंद कर।
तो आप उसको वेबसाइट पे ट्रैफिक ऐड पे ले जाइए।
और एक क्वेश्चन था छोटा सा सर।
तो मेरा मेरा सजेशन सबको यही रहेगा, जब आप ऐड चलाते हैं तो अगर आपके पास हज़ार रुपया है स्पेंड करने के लिए रोज़ का, तो पाँच सौ रुपया आप ट्रैफिक ऐड में लगाइए, पाँच सौ लीड ऐड में चले, दोनों में आप डिवाइड कर दीजिए और देखिए कि कौन सा ऐड से आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
हाँ हाँ। ओके सर, ओके सर, एक क्वेश्चन और है कि वीडियो अपन कितना लंबा चला सकते हैं फेसबुक पे ऐड में?
uh, मैंने अभी मैंने अभी लेटेस्ट अपडेट नहीं देखा, पर मेरे को लगता है नाइन्टी सेकेंड्स तक का टाइम रहता है वीडियो का। पर पर किसी ने मुझे बोला कि उन्होंने दो मिनट से ऊपर का भी चलाया है, तो आप अपना वीडियो अपलोड कीजिएगा।
Okay sir.
मेरे ख्याल से ये जो बाउंस बैक का वीडियो है वो दो मिनट से ज़्यादा ही है, तो वो मेरे ख्याल से एक्सेप्ट हो जाता है, कुछ लोगों का हुआ है, तो आप वो चला सकते हैं।
Okay sir, okay. दो से ऊपर का है सर, दो से ऊपर का है वो। Okay sir, okay.
लेकिन यूट्यूब से मत लीजिए क्योंकि उसमें दूसरा फ़ोन नंबर दिया हुआ है, उसमें आपको नहीं मिलेगा वो सेल, तो इसलिए आप अपने वहाँ से कर सकते हैं जो आपका नहीं एडिट कर सकते हैं, या आपका जो एलएमएस है, एलएमएस में ब्लैंक वीडियो है, आप वहाँ पे ब्लैंक वीडियो में अपना फ़ोन नंबर वगैरह डाल के वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।
Yes sir, yes sir, yes sir. Yes sir. एडिट करके। हम्म। Okay sir, okay okay, thank you sir.
ठीक है, ठीक है, तो थैंक यू माधव जी।
Thank you very much sir.
अभी मैं योगिता योगिता जी के पास आऊँगा।
सर
योगिता जी आप अपना सवाल, एक सेकंड सर आता हूँ आपके पास, एक वन बाय वन आएंगे सीरियल वाइज।
सर मेरा सवाल सर मेरा सवाल।
अभी मैं योगिता जी के पास आता हूँ, आप अपना हैंड रेज कर सकते हैं, हैंड रेज कर सकते हैं, मैं आपके पास आऊँगा सर।
अ, जी सर।
ठीक है योगिता जी पूछिए।
अ, सर ये ऐड कैसे दिखता है तो इसका प्रीव्यू हम देख सकते हैं ताकि मतलब कस्टमर को कैसे दिखेगा वो हमको पता चले।
वेरी वेरी गुड क्वेश्चन। मैं आपको अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ दोबारा से। आप मेरा स्क्रीन देख पा रहे हैं?
Yes sir.
अभी देखिए जो हमने ऐड रन किया वो ये वाला था, डीबीबी ट्रैफिक ऐड, करेक्ट?
Yes sir.
हम डीबीबी ट्रैफिक ऐड में आ, इसको क्लिक करेंगे। एक सेकंड, हम ज़रा एक बार Facebook dot com ads dot manage पे आएंगे, उसके बाद हम अपना एड्स मैनेजर पे आएंगे और हम देखेंगे कि हमारा ऐड कौन सा है।
Okay.
तो फॉर एग्जांपल हमारा डीबीबी लीड्स ऐड है, डीबीबी लीड्स ऐड पे हम क्लिक करेंगे।
उसके बाद हम दोबारा से इसको क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं ऊपर एक प्रीव्यू का ऑप्शन आया, मोर प्रीव्यू, करेक्ट।
राइट।
अब आप डेट अपने ऐड को सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, अब आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको ये ऐड दिखने लग जाएगा कि ये मोबाइल न्यूज़ फीड में ये ऐड ऐसा दिखेगा। अब अगर आप मोबाइल न्यूज़ फीड में जाने की जगह आप डेस्कटॉप में देखना चाहते हैं, डेस्कटॉप सिलेक्ट करेंगे, अब ये डेस्कटॉप का प्रीव्यू ऐसा दिखेगा आपको, कस्टमर को ऐसा दिख रहा है, ठीक है।
ओके,
तो ये बहुत इजी है। आ, ये very good question, thank you Yogita ji. और कोई सवाल है आपका?
Thank you sir. नहीं sir.
Okay, thank you. Sushant ji, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। Sushant Dhamal ji.
Hello sir, am I audible?
Yes sir, you are very much audible.
Hello.
हाँ
Hello.
hello sir, we can hear you.
All right sir. तो सर मेरा ये सवाल था कि जो ओके सर, सर मेरा ये सवाल था कि अ, हम जब ऑडियंस सिलेक्ट करेंगे तो अ, कौन से उसमें इंटरेस्ट डाले जिससे वो प्रॉपर ऑडियंस तक हमारा ऐड पहुँचे, ऐसी कौन सी जो बाउंस बैक के लिए अप्रोप्रिएट हो।
देखिए, जब भी आप ऑडियंस सिलेक्ट कर सकते हैं, करेक्ट, जब भी आप ऑडियंस सिलेक्ट करते हैं, आ, आप हमेशा ध्यान पहले ये रखिए कि आपका प्रोडक्ट क्या है और आपका प्रोडक्ट जो है वो कैसे लोगों को अट्रैक्ट करेगा, ये आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है। इसको बोलते हैं कस्टमर प्रोफाइलिंग। आपका कस्टमर कौन है, किस जगह रहता है, उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी सैलरी कितनी है, ये सारी चीज़ें का आपको प्रोफाइलिंग करना होता है। उसके बाद आपको रियलाइज़ होता है कि इस कस्टमर के लिए मेरा कौन सा प्रोडक्ट सही रहेगा, कौन से प्रोडक्ट से उसके लाइफ में कुछ चेंजेस आएँगे। अब आपका डिजिटल बाउंस बैक का इवेंट है, डिजिटल बाउंस बैक में हज़ार रुपए का टिकट है, तो इसका मतलब यह है कि ये इसके लिए बहुत अमीर लोग भी नहीं चाहिए और ये काफ़ी स्टूडेंट्स लोग भी अफोर्ड कर सकते हैं, पॉकेट मनी से भी वो स्पेंड कर सकते हैं। तो आप अपना एज ग्रुप उस हिसाब से सिलेक्ट कीजिए और लोकेशन आप उस हिसाब से सिलेक्ट कीजिए कि किस लोकेशन में आपको ज़्यादा लोग मिलेंगे। आप सिटीज़ सिलेक्ट कर सकते हैं, टाउन सिलेक्ट कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो क्योंकि ये टिकट साइज़ हज़ार रुपया है, आप ऐसे लोगों को सिलेक्ट करिए जो स्टूडेंट है, जो एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्टेड है, जो अपने लाइफ में मोटिवेशन चाहते हैं, जो मोटिवेशनल स्पीकर, जो ऑलरेडी एंटनी रॉबिन्स और जिम रॉन इस तरह के मोटिवेशनल स्पीकर्स को फॉलो करते हैं, जो संदीप माहेश्वरी के फैंस हैं। आप देखिए ऐसे लोग जो इन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड है, वो लोग का काफ़ी इंटरेस्ट, जिनको अपना बिजनेस ग्रो करना है, तो थोड़ा बहुत आपको सोच के वो स्ट्रेटेजी बना के फिर आप उनको टारगेटिंग कर सकते हैं।
ठीक है Sushant ji?
Right sir, thank you very much.
All right. Avinash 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 ji सवाल पूछ सकते हैं अपना।
Right sir, thank.
Hello sir.
Hello Avinash ji.
Sir मैं एक्चुअली आज का मेरा सेकंड डे है एड रन करने का।
राइट.
तो जी, तो मैंने टारगेटिंग भी किया है, कस्टमर ऑडियंस और ये सारी चीज़ें, और मुझे ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर क्लिक्स भी मिले हैं उसमें।
ओके.
बट जब मैं हाँ, यानी बड़ा बिजनेस के सीआरएम में चेक कर रहा हूँ तो जैसे एक ही पर्सन ने चार बार फॉर्म फिलअप किया है और उसने अलग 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 ये डाला है, तो उसने अभी उसका डेटा जो है ऑथेंटिक भी नहीं लग रहा है।
Hmm. Okay.
तो इसको हम लोग कैसे रोके बेसिकली?
Right.
तो यानी मेरे लीड वेस्ट जैसे मुझे लग रहा है बेसिकली, और क्लिक्स तो इतने हैं लेकिन सीआरएम में सिर्फ दो ही लोगों का डेटा दिख रहा है, छह एंट्रीज दिख रही है।
राइट, तो अ, ऐसा हो सकता है कि क्लिक ज़्यादा लोग।
ये क्यों, इसमें क्या हमको ऑप्टिमाइज करने की कोशिश यानी करनी चाहिए मुझे? तो क्या मैं सर अपना कैंपेन का जो डिटेल्स है आपके साथ में शेयर कर सकता हूँ ताकि ऑप्टिमाइजेशन आप बता सके?
हाँ बिल्कुल, आप शेयर कर सकते हैं, आप अलग से मेरे साथ जुड़ सकते हैं। आप एक काम कीजिए, मुझे एक अ, अविनाश जी एक ईमेल लिख सकते हैं।
ओके।
आपका शायद मुझे कुछ आया भी है Instagram पे या कहीं पे आपने कुछ भेजा है मुझे मेरे ख्याल से।
मुझे मैंने सर आपको रिक्वेस्ट भेजा है अभी फेसबुक पे रिक्वेस्ट भेजा था।
हाँ, तो आप एक काम कीजिए, मेरा ईमेल आईडी पे एक ईमेल कीजिए और कल मैं आपका एक बार कैंपेन चेक करता हूँ कि आपने टारगेटिंग वगैरह कैसे की है, और कोशिश करते हैं कि आप इससे थोड़ा सा आपके लीड्स की क्वालिटी को हम इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे।
जी जी। <laughs> हाँ। हाँ। जी सर, जी sir.
ठीक है।
Sure sir, sure sure, okay sir, thank you.
ठीक है।
Okay.
ठीक है, अगला हम लेते हैं नईम सयानी जी से। नईम जी, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
हाँ सर, अपना डेली बजट कैसे सेट करते हैं इसमें?
नईम जी, थोड़ा सा नेटवर्क का इशू आ रहा है, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है। नईम जी, थोड़ा सा अपना कनेक्शन एक बार चेक करके दोबारा सवाल पूछिए।
हेलो।
हाँ जी नईम जी।
हेलो। हाँ बोला, इसमें डेली बजट कैसे सेट करते हैं?
हेलो, आपकी आवाज़ आ रही है?
हेलो।
हाँ, डेली बजट कैसे सिलेक्ट सिलेक्ट करते हैं सर, क्या मतलब है आपका कि कितना अमाउंट रखते हैं?
मतलब स्पेंड, हाँ, स्पेंडिंग कैपेसिटी कैसा सेट करेंगे?
सर स्पेंडिंग कैपेसिटी मतलब आपके पास एड रन करने के लिए कितना बजट है वो आप खुद डिसाइड करेंगे कि मेरे पास हज़ार रुपया है और हज़ार रुपया से मैं ऐड चलाना चाहता हूँ। अब मेरा डिजिटल बाउंस बैक इवेंट बीस तारीख को शुरू होगा और मेरे पास हज़ार रुपया है, अभी दस दिन बाकी है, तो मैं रोज़ सौ रुपया स्पेंड कर सकता हूँ या मैं रोज़ दो सौ रुपया स्पेंड कर सकता हूँ पाँच दिन तक। आप उस हिसाब से अपना बजट डिटरमिन करते हैं।
तो वो सेट कैसा करेंगे?
सेट करेंगे आप डेली बजट सिलेक्ट करेंगे, उस पर आप अमाउंट डालेंगे जो आपका अमाउंट होगा। मैं एक्चुअली आपका क्वेश्चन समझ नहीं पा रहा हूँ कि डेली बजट सेट करेंगे इससे क्या मतलब है। मतलब आप बजट जाएंगे, आप उस पर अमाउंट डालेंगे, आपका डेली बजट सिलेक्ट हो जाएगा। आप क्या एक्चुअली पूछना चाह रहे हैं, मैं समझ नहीं पा रहा।
ओके। अच्छा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो जो कैंपेन है वो कौन से ऑडियंस को दिखेगा?
ऑडियंस भी वही होगा जिसको आपने टारगेट किया है। अगर आप एज ग्रुप आपने लिया है 25 साल से 45 साल फॉर एग्जांपल, और आपने स्मॉल बिजनेसमैन को टारगेट किया है, बिजनेस ओनर्स को टारगेट किया है, तो जिनकी भी प्रोफाइल फेसबुक पे ऐसी है जो स्मॉल बिजनेसमैन है या जो 25 साल से 50 साल के अंडर, अंडर में आते हैं, वो सबको वो ऐड दिखेगा। तो आपने जैसा टारगेटिंग किया है आपको ऐड वैसा, लोगों को वैसा ऐड दिखेगा।
मतलब वो फ्रेंड्स लिस्ट में होना जरूरी नहीं है ना, किसी को भी दिखाएगा?
नहीं नहीं नहीं, किसी को भी देख सकता है वो, आपके फ्रेंड्स लिस्ट से तो कोई मतलब ही नहीं है उसका। वो जिस प्रॉपर, प्रॉपर टारगेटिंग में होता है वो फ्रेंड लिस्ट को नहीं दिखेगा।
ओके।
ठीक है,
Okay, thank you.
okay, Thank you. अब uh, मैं समाधान जी, समाधान जी का कोई सवाल है? समाधान जी अपना सवाल पूछ सकते हैं। समाधान जी अपना सवाल पूछिए।
हेलो।
हाँ हेलो जी, आप, आपका सवाल पूछिए समाधान जी।
सर आवाज आ रही है?
आवाज़ आ रही है सर, आवाज़ आ रही है।
मेरा सवाल ये था कि कौन सा सही रहेगा, वीडियो या image?
Very good question, very good question. देखिए नॉर्मली फेसबुक का जो डेटा है वो ये कहता है कि जो वीडियो एड है वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिव होता है, वो ज़्यादा उसमें एंगेजमेंट आती है। तो video is always better than image, क्योंकि वीडियो में लोग ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। लेकिन इसकी भी कुछ शर्तें हैं। शर्तें ये हैं कि लोग, अगेन अनदर डेटा सेज कि पहले पाँच सेकंड में ही लोग डिसाइड कर लेते हैं वीडियो के कि उनको इस पे क्या एक्शन लेना है, वो इंटरेस्टेड है कि नहीं उस प्रोडक्ट पे या उस सर्विस पे। तो पहला पाँच सेकंड इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए आपका वीडियो अच्छा हो, पहले से ही वो अटेंशन ग्रैब कर सके ऐसा वीडियो हो। सेकेंडली आपका वीडियो बहुत लंबा ना हो, और थर्डली आपके वीडियो में क्लियर सीटीए हो, कॉल टू एक्शन बिल्कुल क्लियर हो, जहाँ पे लोगों को पता हो कि उनको क्या एक्शन लेना है वीडियो देख के, ये क्लियरली मेंशन किया हो। अगर ऐसा वीडियो आपके पास है, वीडियो की क्वालिटी अच्छी है, तो मैं तो कहूँगा वीडियो ही यूज कीजिए इमेज की जगह। Video is always better than image.
Okay, thank you sir. और सर मेरा एक और सवाल है।
हाँ जी।
अ, सर मैं मोबाइल से ही करता वो digital marketing.
नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
तो इसमें और
आ, मैं आपका सवाल समझ गया। अगर आप अगर कोई भी मोबाइल से यूज़ कर रहा है या कोई भी बूस्ट पोस्ट कर रहा है, उनको मैं बोलूँगा कि प्लीज़ अभी रुक जाइए आप लोग। आप लोग Digital marketing अगर फेसबुक पे ऐड चला रहे हैं, गूगल पे ऐड चला रहे हैं, तो हमेशा एक लैपटॉप ही यूज़ कीजिए। अगर किसी के पास लैपटॉप नहीं है वो किसी से बोरो कर सकता है, या अगर कोई फ्रेंड नहीं है जिससे बोरो कर सके तो आप साइबर कैफ़े में जा सकते हैं। लेकिन प्लीज़ प्लीज़ आप फ़ोन से मत कीजिए, क्योंकि फ़ोन पे बहुत इन्फॉर्मेशन नहीं दिखती है। फ़ोन एक शॉर्टकट मीडिया है ऐड चलाने का, फ़ोन के लिए नहीं बना है गूगल ऐड या फेसबुक ऐड। वो फेसबुक ऐड लैपटॉप के लिए ही बना है, तो आप प्लीज़ लैपटॉप ही यूज़ कीजिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से।
Okay, thank you sir.
All right, Samadhan ji आपका थैंक यू। आप uh, सना सनाउल्ला जी, सनाउल्ला चौधरी जी अपना सवाल पूछ सकते हैं।
सर मैंने ये आज एक ऐड रन किया था।
ओके,
तो उसमें कॉस्ट पर लीड सेवेंटी रुपीज आ रहा है पर।
हाँ जी, थोड़ा एक्सपेंसिव है आपका सीपीएल, करेक्ट।
तो उसको कम करने के लिए मतलब कितना आना चाहिए मिनिमम?
देखिए, अगर आपने ऐड रन किया तो बीस रुपया या बीस रुपया से कम एक अच्छा सीपीएल है। बीस रुपये से जब ज़्यादा आता है सीपीएल तो वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है। तो आ, क्योंकि आपने ऐड आज ही रन किया है और फेसबुक ये कहता है कि कोई भी ऐड का परफॉर्मेंस देखने के लिए उस ऐड को एटलीस्ट तीन दिन तक रन करने की ज़रूरत है। तीन दिन के बाद आपको बेटर आइडिया होगा वो ऐड कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो तीन दिन आप उसको चलने दीजिए। कभी कभी क्या होता है कि शुरू में सीपीएल ज़्यादा महंगा होता है और बाद में वो कम हो जाता है। तो आप तीन दिन वेट कीजिए और तीन दिन के बाद अगर सीपीएल नहीं कम हुआ तो उसको रोक के एक नया आप एड कैंपेन शुरू कर दीजिए। मैं आपको ये बोलूँगा।
ठीक है ठीक ठीक है thank you sir.
All right, तो अब कृष्णा राठौड़ जी अपना सवाल पूछ सकते हैं। कृष्णा राठौड़।
हाँ सर, मेरा सवाल ये है कि सर मैं जब भी ऐड रन करवाता हूँ तो मेरा फेसबुक अकाउंट डिसेबल हो जाता है दस या पंद्रह दिनों
राइट, देखिए ये ये जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी ज़्यादा आ रहा है।
तो
फेसबुक उन अकाउंट्स को रन कर, आपने कहा मैं जब भी एड्स करवाता हूँ, इसका मतलब आप किसी और से रन करवा रहे हैं एड?
नहीं नहीं, मैं खुद करता हूँ सर। तो मेरा मतलब फेसबुक अकाउंट डिसेबल हो जाता है तो मैं इंस्टा से ऐड रन करवाता हूँ, तो उसके लिए मुझे मेरे भाई का फेसबुक अकाउंट लेना पड़ता है, तो वो भी डिसेबल हो जाता है।
ओके ओके
तो
राइट ओके। तो फेसबुक जो होता है, फेसबुक की कम्युनिटी गाइडलाइंस बहुत क्लियर है। जब भी हम कोई ऐड चलाते हैं तो उस ऐड में अगर फेसबुक को ये लगता है कि ये ऐड किसी मल्टी लेवल मार्केटिंग को प्रमोट कर रहा है या ऐसे किसी चीज़ को प्रमोट कर रहा है जिसमें हम लोगों को जल्दी अमीर बनाते के नुस्खे नुस्खे बता रहे हैं, या ऐसा कोई कंटेंट है जिसमें हम एमएलएम को प्रमोट कर रहे हैं, तो वो उसको ब्लॉक कर देता है।
हम्म।
इसके कई रीजंस हो सकते हैं कि क्यों ब्लॉक करता है। हम फेसबुक से भी कांटेक्ट कर चुके हैं, वो भी कोई क्लियर जवाब नहीं देता है इसका, और ना ही उनका कोई कॉल सेंटर है जिससे हम बात कर सके। तो जब ऐसा होता है सबसे बेस्ट जो सोल्यूशन है वो है कि हम उस ऐड को, हम एक नया ऐड बनाएं और उसको नए तरीके से चलाएं। यही एक बेस्ट ऑप्शन है एक्चुअली। तो अनफॉर्चुनेटली इसका कोई सोल्यूशन नहीं है।
सर ऐस, ऐस, जी जी सर, ऐसे कोई वर्ड है क्या जिसमें हम यूज नहीं कर सकते? मतलब अभी जैसे आपने बताया कि हम कोई अ, जल्दी अ,
हाँ, हम कुछ कुछ वर्ड्स है जैसे ऑफर या बिकम रिच या एमएलएम, इस तरह के कीवर्ड्स या वर्ड्स आप यूज़ मत कीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म,
और आप गूगल सर्च करेंगे, सम आप अगर देख सकते हैं गूगल सर्च में आप करेंगे कि what words to avoid और some words to avoid to to not get account disabled, to not have an account disabled, उसमें आपको दिख जाएगा कि कुछ कुछ वर्ड्स हैं जो वो अवॉइड करने के लिए बोलते हैं। तो ऑफर um, वगैरह, एमएलएम वगैरह, एमवे, इस तरह का नाम आप यूज़ मत कीजिए और uh, उसके बाद आप चलाने की कोशिश कीजिए। क्लीन होना चाहिए आपका ऐड, और आप उसकी फेसबुक की कम्युनिटी गाइडलाइंस एक बार पढ़ लीजिएगा क्लियरली।
जी सर। सर जैसे अभी Join IBC या अ, ऐसे कुछ वर्ड यूज करते हैं तो तो भी डिसेबल हो जाता है क्या?
Join IBC में तो नहीं होना चाहिए। Join IBC आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर डिसेबल होता है तो आप फिर उसको भी अवॉइड कीजिए। आ, लेकिन आ, पैसा कमाने का तरीका ये सब थोड़ा सा आप मत लिखिएगा, ठीक है?
ठीक है।
ठीक है, all right, thank you so much. किसी ने पूछा कि जो लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया उनकी इंफॉर्मेशन कहाँ पे, जिन लोगों ने आपको लीड दिया है उनकी इंफॉर्मेशन आप अगर अपने कैंपेन में जाते हैं वहाँ पे रिजल्ट्स होगा, रिजल्ट्स के नीचे ही एक फाइल होगा, उसको आप डाउनलोड करके उनकी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं रिजल्ट्स पेज में। ठीक है, अब मैं अगला सवाल लेता हूँ विजय जी से। विजय जी अपना सवाल पूछ सकते हैं।
Good evening sir.
हाँ जी,
Sir इसमें जो लोकेशन अपन सिलेक्ट कर रहे हैं ना फेसबुक में अ, वो एरिया वाइज मतलब किलोमीटर रेडियस वाला एक ऑप्शन होता है, तो वो कहाँ पे होता है सर, वो थोड़ा समझना था मुझे।
करेक्ट।
मान लो जिस टेरिटरी में मैं काम कर रहा हूँ, अगर उस एरिया में अ, उस एरिया और वहाँ का जितना भी किलोमीटर रेडियस में अगर मैं काम करना चाहता हूँ तो अ, वो कहाँ से सिलेक्ट किया जाए सर?
जब आप लोकेशन सिलेक्ट करते हैं ऐड का, अगर आपने देखा होगा उसमें हमने लोकेशन में आ, इंडिया डाला, लोकेशन में हमने राजस्थान डाला।
हाँ। बराबर।
उस लोकेशन, लोकेशन में जब हम जाते हैं तो उसमें लोकेशन के साथ ही वो होता है, उसके साथ ही जिसमें वो बोलता है कि प्लस ट्वेंटी फाइव किलोमीटर्स, ठीक है।
प्लीज़ म्यूट कर लीजिए, बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है, जो जिसकी आवाज़ आ रही है प्लीज़ म्यूट कर लीजिए, डिस्टर्ब हो रहा है।
आ, थोड़ा सा आ, मुझे उसमें कंफ्यूजन था सर, अगर आप शो कर पाएंगे तो अच्छा रहेगा। वो मैप पे एक लोकेशन आता है सर, मैप पे आप पिन ड्रॉप करके वो सर्कल दे, देख सकते हैं कितना बड़ा में आप जा सकते हो, कितना टेरिटरी में, तो वो वो थोड़ा सा समझना था सर वो।
मैं आपको दिखा सकता हूँ, आपको मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ, एक सेकंड होल्ड कीजिए।
हाँ।
स्क्रीन दिख रहा है आपको?
Yes sir, yes sir, yes.
अब अगर आप देखें, मैंने यहाँ पे जयपुर सिलेक्ट किया है और जयपुर के साथ प्लस ट्वेंटी फाइव बाय डिफॉल्ट ही आ गया है, करेक्ट?
तो उसको क्लिक करना है ना? हाँ, अच्छा।
हाँ, आप, आप जो ट्वेंटी फाइव को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेन से लेके फिफ्टी किलोमीटर्स तक आप टारगेट कर सकते हैं।
राइट, राइट, राइट,
ठीक है, इसको आप ऊपर नीचे करेंगे, होवर करेंगे तो ये होता रहेगा। ठीक है, क्लियर है?
ओके, फाइन, फाइन। तो वो right, clear, clear, that's all.
Okay,
तो ये एक था।
thank you Vijay ji, thank you.
Okay, thank you.
अभी मानस भौमिक जी अपना सवाल पूछ सकते हैं। Manas ji.
Hello sir, am I audible?
Yes sir, you are
Sir, ये लोकेशन से रिलेटेड ही सवाल था अभी जिन्होंने किया था। Uh, it's, uh, जैसे कि हम अगर इंडिया सिलेक्ट करते हैं तो कंट्रोल पूरा फेसबुक के हाथ में होता है, कहाँ की सिटी में किस लोकेशन में ऐड दिखाना है, किस फ्रीक्वेंसी में दिखाना है।
right, right.
अदरवाइज हम अगर कस्टमाइज सिलेक्ट करते हैं लोकेशन तो वो हमारे कंट्रोल में होता है। तो which is better for DBB और आईबीसी जो भी है, वो आप क्या सजेस्ट करते हैं?
सर मैं आ, हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि जब भी आप लोकेशन सिलेक्ट करें तो जितना आप स्पेसिफिक लोकेशन टारगेट करते हैं उतना ही अच्छा होता है। तो जैसे आपने कहा अगर हम इंडिया करते हैं तो वो फेसबुक की एल्गोरिदम पर डिपेंड करता है कि वो कहाँ पे दिखाना चाहता है उस ऐड को, इसीलिए मैं इंडिविजुअल सिटी, मैं इंडिविजुअल स्टेट वो मैं प्रीफर करता हूँ अगर मैं ऐड चला रहा हूँ तो।
जी सर। ओके सर, ओके जी जी। तो उस वैसे हम कितने सिटीज सिलेक्ट कर सकते हैं maximum number of cities?
तो सर उसकी कोई लिमिट नहीं है, आप जितना मर्जी कर सकते हैं, जितना मर्जी। लेकिन आ, बहुत ज़्यादा करने का प्रॉब्लम ये होता है कि अगर हमारा बजट लो है तो बहुत सारे सिटीज़ में वो फिर थिनली स्प्रेड हो जाता है, तो बहुत फ़ायदा नहीं होता है उसका। अगर हमारा बजट कम है तो तीन चार सिटी तक ही लिमिट रहना is better.
Okay sir, okay okay. And मेरा दूसरा सवाल ये था कि मेरा जो फेसबुक पेज है that is not specifically meant for Vivek Bindra ji and IBC. मेरा पहले से ही पेज था आईबीसी बनने से पहले प्रोफेशनल पेज था पर्सनल ब्रांडिंग के लिए।
Right, right.
तो क्या उसमें uh, अभी अ, अभी मैं क्या उसमें ऐसे कुछ पोस्ट ऐड करूं ताकि मतलब मेरे रीच हो, मैं कैंपेन अगर चलाना चाहूँ? क्योंकि मैंने
देखिए आप तो ऐड किसी भी पेज से रन कर सकते हैं, और जब ऐड कुछ चलता है तो नॉर्मली वो ऐड ही दिखता है। कुछ लोग आते हैं कि पेज में आके देखने की कोशिश करते हैं, पर अगर आपने एक पेज बनाया है जिसमें आपने विवेक बिंद्रा सर का भी कंटेंट शेयर किया और दूसरा कंटेंट भी शेयर किया, तो उस पेज से भी आप ऐड रन कर सकते हैं। मुझे लगता नहीं कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि नॉर्मली पेज से कोई लेना देना नहीं होता है। वो उस ऐड को क्लिक करके जो आपका यूआरएल है वो वहाँ पे जाते हैं, तो आप उस ऐड को रन, उस पेज से भी ऐड रन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। मगर नॉर्मली क्या होता है कि अगर आपका ऐड किसी चीज़ को प्रमोट कर, फॉर एग्जांपल आप आ, ये प्रमोट कर रहे हैं कि इंग्लिश बोलना सीखिए, जल्दी इंग्लिश बोलना सीखिए, हमारा ये इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स है, तो आपका पेज अगर इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के ऊपर होता है तो ज़्यादा रेलेवेंसी लगती है उसकी, तो it's always better.
Ji sir, ji sir. तो क्या मैं पेज को रीनेम कर एग्जिस्टिंग पेज पेज को मतलब रिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ उस हिसाब से?
हाँ, आप एग्जिस्टिंग पेज को रीनेम कर सकते हैं, लेकिन फेसबुक बहुत बार अलाउ नहीं करता। एक बार मैंने आठ बार अप्लाई किया तब जाके मेरा पेज रीनेम हुआ। तो एग्जिस्टिंग पेज कभी कभी रीनेम हो जाता है, कभी कभी नहीं होता है। तो ये टोटली फेसबुक के ऊपर है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप उस पेज पे ही ऐड चला सकते हैं एक बार, नहीं तो अगर आपके लिए पॉसिबल है तो एक नया पेज बना के उसमें कुछ कंटेंट डाल के आप उस पेज से भी यूज कर सकते हैं।
Okay sir, okay, thank you,
That would be better. हाँ ठीक है।
thank you.
आ, मानस जी का सवाल हो गया। स्नेहल जी ने मुझसे पूछा कि अगर हाफ टाइम में ऐड हटा देते हैं तो क्या पैसा अकाउंट में रिफंड हो सकते हैं? देखिए, जो अगर आपने ऐड चलाया 24 घंटे के लिए और आपने 12 घंटे में बंद कर दिया, तो 12 घंटे में जितने पैसे कटे हैं वो कट जाएंगे। जितने पैसे नहीं कटे हैं, अगर आपने 500 डेली बजट रखा है और 12 घंटे में 200 रुपया कटा है, तो बाकी का 300 आपके फेसबुक अकाउंट में ही रहता है, वो नहीं कटता है और 200 ही कटता है। लेकिन फेसबुक से आप अगर अपने अकाउंट में करना चाहें तो वो मुझे लगता नहीं है पॉसिबल है। एक बार फेसबुक में पैसा आ जाता है तो आपको उसको ऐड में ही खर्च करना पड़ता है, वो वापस आपके बैंक अकाउंट में नहीं जाता है। ठीक है स्नेहल जी, ये क्लियर है आपके लिए या और कोई सवाल है आप पूछ सकते हैं? ऑल राइट, thank you. तो एक सवाल और आया है, कृष्णा राठौड़ जी, मैंने शायद बात की थी अभी आपसे। कोई सवाल है किसी का, आप अपना हैंड रेज कर सकते हैं। अगर हैंड रेज नहीं हो रहा है तो मैं समझूंगा कि सवाल नहीं है, and then we can we can call it a day.
sir मेरा Sir hello
हाँ जी,
सर डबल ऐड लगा सकते हैं क्या? मतलब कोई एक ही ऐड जब तक रन कर एक
हाँ सर, हाँ सर, आप डबल ऐड लगा सकते हैं। आप कैंपेन में जाके जो आपका ऐड है वहाँ पे जाके आप नया ऐड क्रिएट कर सकते हैं। मैं फटाफट आपको दिखा देता हूँ स्क्रीन शेयर शेयर करके।
ठीक है।
ये ये आप मेरा स्क्रीन देख सकते हैं। यहाँ पे जो आपका कैंपेन है, आप इस पेज पे आएंगे तो सबसे पहला आपका एड सेट होता है। सॉरी, मैं एक मिनट कैंपेन पेज में आ जाता हूँ।
सबसे बेस्ट तरीका है Facebook dot com slash ad slash manage में आने का। उसके बाद आप एड्स मैनेजर में आएंगे। उसके बाद आपका कैंपेन जो है उस कैंपेन को आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे वो कैंपेन एड सेट और एड्स आता है, तो आप एड सेट को जाके एक नया कैंपेन, एक नया एड सेट क्रिएट करेंगे तो आपका नया एड सेट क्रिएट हो जाएगा और सेम कैंपेन में आपका दो ऐड चलेगा। आप तीन भी कर सकते हैं, चार भी कर सकते हैं, कोई इसकी लिमिट नहीं है। ठीक है, आप दो तरीके का ऐड भी चला सकते हैं। एक आपने लीड ऐड चला दिया, एक आपने ट्रैफिक ऐड चला दिया, दोनों ऐड आपका चलता रहेगा। वो एक बेटर स्ट्रैटेजी है एक्चुअली। ठीक है विजय जी, कृष्णा जी सॉरी, ठीक है Krishna ji,
Thank you sir. Ji sir.
हाँ thank you Vijay ji. कोई सवाल है आपका? विजय नवाले जी, ठीक है मुझे आ, हाँ जी,
हाँ सर। हाँ, हाँ सर, क्वेश्चन ये था सर, जैसे अपने विवेक सर के फॉलोअर्स तो बहुत सारे हैं और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो फेसबुक में कहीं ना कहीं विवेक सर को लाइक करते हैं। अ, मैंने बहुत बार सर्च करने की एक चीज कोशिश कोशिश की कि उनके नाम पे कुछ इंटरेस्ट फिल्टर नहीं हो पाता है, या फिर आ, उनको आ, कहीं पे फॉलो करने वाले लोग हैं, उन लोगों को अपन कैसे टारगेट कर सकते हैं जो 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 भी कहीं ना कहीं वो उनको लाइक किया हो, कहीं ना कहीं उनका वीडियो देखा हो या उनका फॉलोअर हो, आइदर फेसबुक में हो या यूट्यूब पे हो, तो how we can target those customers?
राइट। देखिए, अगर आपने विवेक बिंद्रा जी के वीडियो से कोई ऐड चलाया है <clears throat> और आपके वीडियो पे लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है <clears throat> तो आप उन ऑडियंस को डुप्लीकेट कर सकते हैं जिन्होंने आपका कस्टम ऑडियंस में जाके आप ऑडियंस को डुप्लीकेट डुप्लीकेट कर सकते हैं जिन्होंने ऑलरेडी विवेक बिंद्रा जी के वीडियो को देखा है। ये आपका करेक्ट कहना है कि जब आप फेसबुक में इंटरेस्ट टारगेटिंग करते हैं तो विवेक बिंद्रा के नाम से वो इंटरेस्ट शो नहीं होता है, तो ये एक लिमिटेशन है, इसका हम कुछ कर नहीं सकते।
हाँ।
इसके लिए आप ये कर सकते हैं कि विवेक बिंद्रा जी के नाम से जो ग्रुप्स बने हैं फेसबुक में, आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ ज्वाइन करके आप उन लोगों के साथ वहाँ पे जुड़ सकते हैं, वहाँ पे अपना कंटेंट शेयर कर सकते हैं।
ठीक।
ऐड के माध्यम से ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा अभी तक। एक दिन ऐसा भी आएगा जब विवेक बिंद्रा जी का नाम भी वहाँ पे I am sure Facebook को लगेगा कि हाँ ये नाम बहुत बड़ा हो गया है, काफ़ी लोग सर्च कर रहे हैं, तो वो उसको भी एज एन इंटरेस्ट सिलेक्ट करेंगे। अगर आप, उनका नाम नहीं आ रहा है तो आप मोटिवेशन ला सकते हैं, आप सेल्फ हेल्प ला सकते हैं, आप सेल्फ हेल्प गुरु सिलेक्ट कर सकते हैं, मोटिवेशनल गुरु सिलेक्ट कर सकते हैं, <coughs> बिजनेस कंसल्टेंट सिलेक्ट कर सकते हैं, ये सब सिलेक्ट कर सकते हैं।
अच्छा, ओके।
ठीक है,
इसमें सर और एक जैसे अपन बुक के नाम से भी आ, कुछ पेजेस के नाम से भी सर्च करते हैं ना, जो जितने लोगों ने पेजेस लाइक पर्टिकुलर कोई पेज लाइक किया हो तो उनको भी टारगेट कर सकते हैं। बट ऐसा कुछ है क्या जो विवेक सर के रिलेशन में मतलब रिलेटेड कोई पेज ऑलरेडी अपना चल रहा है और उनको अपन फिल्टर कर सकते हैं? Is it
देखिए ये तो पेज आपको देख, विवेक सर के नाम से, विवेक बिंद्रा के नाम से एक पेज है और बड़ा बिजनेस के नाम से भी पेज है, तो वो तो ऑलरेडी चल रहा है।
हम्म हम्म
अगर आपको कोई ग्रुप देखना है तो उसके लिए आपको ग्रुप्स में जाके सर्च करना पड़ेगा, लेकिन पेज जो हमारा है वो विवेक बिंद्रा सर का पेज है और हमारा एक बड़ा बिजनेस का पेज है, आप उनको देख सकते हैं, उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि उनके पेजेस को देखिए और देखिए कि कैसे लोग कमेंट कर रहे हैं, कैसे लोग उसमें लाइक कर रहे हैं, उसको आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कैसे लोग जुड़ते हैं।
हम्म
फिर आप नेक्स्ट टाइम कस्टमर प्रोफाइलिंग करेंगे तो वैसे ही लोगों को करिए, आप उनके प्रोफाइल पे जाकर देखेंगे तो देखेंगे ये कैसे लोग हैं, कहाँ से आते हैं, कहाँ रहते हैं, आप उसको टारगेट कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम।
चलेगा सर, चलेगा, फाइन सर.
ठीक है, all right Vijay ji, thank you so much आपके सवाल के लिए, और आप सभी को थैंक यू। मेरे को जिसने भी Instagram में रिक्वेस्ट भेजा है उनको भी thank you. मैं अभी आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करूंगा, आ, और जो भी ईमेल में जुड़ना चाहते हैं वो ईमेल करिए। पर थैंक यू सो मच आप सभी के प्रश्नों के लिए। आ, अंकित सर,
Thank you sir.
Sir बात कर रहा हूँ महाराष्ट्र धुले से। पूछ सकता हूँ सर एक सवाल?
हाँ ध्यानेश्वर जी पूछिए।
हेलो। आ, सर जी एक्चुअली मेरा ना थोड़ा इशू हुआ था, इसलिए ना मैं पूरा सेशन अटेंड नहीं कर पाया हूँ। ये सेशन दोबारा हो होगा क्या,
हाँ जी, आप अपने अपने सीपी से आप कांटेक्ट में रहिए, अपने आर आई बी सी एच से कांटेक्ट में रहिए।
होने वाला है क्या?
जब भी नेक्स्ट टाइम होगा वो आपको व्हाट्सएप पे ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। ठीक है,
Thank you sir, thank you very much.
all right, so thank you, thank you आप सभी को। आप लोग uh, का, का you have a good evening, आप लोग बढ़िया रहिए और digital marketing शुरू करिए। कोई भी हेल्प चाहिए तो I am available और uh, आपकी हेल्प के लिए मैं हमेशा रेडी रहूँगा। ठीक है,
Thank you, thank you so much sir, thank you so much for your valuable time. आपने काफी हद तक काफी लोगों के प्रॉब्लम्स को आज रेक्टिफाई कर दिया है, प्रॉब्लम सॉल्व कर दिए हैं। Let's hope all the IBCs, आप सब लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व हो गए हैं। Let's bounce back together. Thank you so much for your valuable time sir. मेरे को डेफिनेटली लगता है कि आप आज का सेशन बहुत पावरफुल था।
thank you sir,
काफी लोगों के जो माइनर माइनर प्रॉब्लम्स आ रहे थे, जो पूछे जा रहे थे, वो ऑटोमेटिकली सारे आज सेशंस अटेंड करने के बाद क्लियर हो चुके हैं। Uh, पूरे टीम की तरफ से thank you and it was a wonderful session which I have attended sir.
thank you, thank you so much Ankit ji, thank you sir आपका भी, और आप सभी जो आई बी सीज हैं जो भी जुड़े हैं आप, thank you so much.
Thank you very much sir.
Thank you.
Okay.